मतलब मैं अंदर से मजबूत हो गया कि अब तो करना पड़ मतलब करना पड़ेगा। अब ठीक है, ये सोच रहे हैं भगवान है तो भगवान तो ये नहीं है। उन सबको इतना ज़्यादा पाला जाता है, इतना ज़्यादा पैम्पर किया जाता है कि वो अपने आप को कुछ और समझने लगे। आए दिन आप कभी कोई शूट छोड़ के जा रहा है, कभी कोई शूट छोड़ के जा रहा है, कभी सामने ही मतलब झगड़े हो रहे हैं।
क्या चल रहा है भाई आजकल, अभी ये बताइए भाई, कैरेक्टर तो ख़त्म कर कर आ गए हैं, कैसा फील कर रहे हैं अब?
बस अगले काम की तैयारी शुरू हो गई है और थोड़ा सा आराम हो रहा है, मतलब क्योंकि एक दो दिन हम, हम लोगों ने इतना काम किया पिछले एक दो महीने, उसके बाद मुझे ऐसा लगा कि ठीक है, एक, एक जो मच नीडेड ब्रेक था, एक दो दिन मैं आराम से सोता हूँ, घर का खाता हूँ, खूब देसी घी वाला खाना खाता हूँ और माँ बाप के साथ मैं थोड़ा टाइम बिताता हूँ, तो वही कर रहा हूँ अभी तो फ़िलहाल। और तैयारी मतलब शुरू हो चुकी है, अब वापस से बॉडी बनाएंगे, वापस से पढ़ाई करेंगे, वापस से नए कैरेक्टर्स एक्सप्लोर करेंगे, कुछ नया अच्छा काम करेंगे।
कई सारी बातें हैं मेरी तोशु से रिलेटेड और कई सारी बातें हैं जो मुझे आपसे करनी है, लेकिन आज मैं बात करने वाला हूँ आपके थोड़े पास्ट की, थोड़ी शुरुआत की कि भाई कि कैसे शुरुआत हुई गौरव की आने की और कैसे उन्हों उनको लगा कि भाई कि हमें एक्टिंग भी करना है और कुछ और कर रहे थे, करने कुछ और लगे।
अच्छा, हाँ, ओके, <laughs> हाँ, ऐसा है।
बताओ भाई क्या कहानी है यार, ये मुझे तो पता है, मैं चाहता हूँ कि ये कहानी दर्शकों के भी सामने आए।
तो फैज़ान भाई, मेरा तो ऐसा है कि मैं बिलोंग करता हूँ मेरठ को। तो मेरठ शहर से पहले पढ़ाई करते करते दिल्ली पहुँच गया मैं। दिल्ली में नौकरी करनी शुरू की, पढ़ाई भी कर रहा था, नौकरी भी कर रहा था। फिर एक वो शुरुआत से एक कीड़ा था अंदर कि मतलब क्योंकि मम्मी की साइड में ना सब कलाकार हैं, मेरे नाना जी भी थे और मम्मी जो मेरी मौसियाँ हैं, मामा हैं, किसी की संगीत एकेडमी है, कोई सिंगर हैं, मम्मी जैसे खुद बहुत अच्छी सितार प्लेयर हैं, तो वो गोल्ड मेडलिस्ट हैं ऑल इंडिया लेवल पे।
अच्छा, क्या बात है,
तो एक्टर कोई नहीं था, तो मुझे ऐसा <laughs> कहीं ना कहीं बचपन से लगा कि यार एक्टर बना जाए, तो मौका तो मिला नहीं। और दूसरा इतनी सारी सुविधाएं होती नहीं हमारे शहरों में कि आप कुछ कर सकें, तो तभी कर सकते हैं जब आप आ जाएं इस शहर में।
करेक्ट है।
तो यहाँ आने का रास्ता बना रहा था भगवान मेरा। पहले मैं दिल्ली पहुँचा, दिल्ली में लोगों से मिला, एक दो लोग ऐसे मिले जिन्होंने दिल्ली में मुझे कुछ मॉडलिंग जो एजेंसीज होती हैं उनसे बात बात करवा दी, एक दो शो किए मैंने, तो मुझे लगा कि हाँ मैं शायद कर सकता हूँ। फिर एक जॉब के बहाने यहाँ टीसीएस में जॉब करता था, टाटा कंसल्टेंसी में, उसके बहाने में इधर आया और बस वो जॉब में से ही ब्रेक लिया बिना किसी को बताए और संघर्ष अपना शुरू कर दिया। और उस टाइम पे एकदम मतलब जितनी मुझे जानकारी थी उसके हिसाब से ये था कि हर प्रोडक्शन हाउस में जाओ और मिलो लोगों से। तो जाता था, सबसे मिलता था, वो प्रोफाइल वोफाइल देना भी मैंने वहीं सीखा कि देखता है सब लोग क्या कर रहे हैं, ये इधर मुंडी इधर मुंडी, फिर ये, फिर अपना हाइट नाम ये सब बता दिया। तो इनिशियली तीन चार महीने तक कुछ हुआ नहीं, क्योंकि समझ में ही नहीं आया क्या हो रहा है ये मेरे साथ में, कि मैं जा रहा हूँ अपना नाम अपनी हाइट और ये उम्र उम्र सब बता के आ रहा हूँ, लेकिन कोई कॉल ही नहीं कर रहा।
अच्छा,
फिर आ, लगा कि यार अब ब्रेक हो गया है, ज़्यादा लंबा ब्रेक लूँगा तो जॉब से भी जाऊँगा।
सही बात है।
तो वापस जॉब ज्वाइन की और पंद्रह दिन के अंदर मुझे कॉल आता है पहले शो का। तो ममता पटनायक जी, यश पटनायक जी का एक शो मैंने किया था। तो वो पहला ब्रेक था और वही मेरा ब्रेकिंग पॉइंट भी था, क्योंकि मैं <laughs> उस शो में गया तो मुझे समझ में आया कि बेटा तुम जो आए हो ना अधूरी तैयारी के साथ या बिना तैयारी के जो आए हो, ये तुम्हारे लिए अभी है नहीं।
अच्छा।
तो वहाँ गए, खूब उपहास हुआ, बहुत लोगों ने मतलब मजाक बनता था सेट पे, क्योंकि नॉलेज थी नहीं किसी चीज़ की, लाइट कैसे लेनी है, एडी ऐसे ऐसे करके बता रहा है ये चाचा है, ये ताऊ है, इनसे बात करो, ये हंस रहे हैं, ये रो रहे हैं। तो अपने को तो घंटा समझ में नहीं आता था <laughs> कि यहाँ कोई है नहीं तो देखूँ किसको। अब धीरे धीरे जब वो चीज़ें समझ में आनी शुरू हुई तो ये पता लगा कि भाई कला की बारीकियाँ बहुत हैं। एक्टिंग वो एक्टिंग नहीं होती थी जो दो लोगों के सामने आप किसी की मिमिक्री कर लेते थे या बोलते थे अरे मैं तो किसी भी क्यू पे रो लेता हूँ, किसी क्यू पे हंस लेता हूँ। वो है ही नहीं, बहुत बारीक चीज़ है, पूरी प्रोसेसिंग है, कैसे होगी। तो ट्रेनिंग ली जाए। अब ट्रेनिंग कैसे ली जाए? एक्टिंग इंस्टीट्यूट या कोई भी ज्वाइन करने का तो ऐसा था कि क्योंकि घर से उस समय कोई सपोर्ट ले नहीं रहा था, मैं ले सकता था, नहीं ले रहा था क्योंकि ज़िद मेरी थी। तो मैंने as an assistant director join किया। फिर मैंने क्राउड कोऑर्डिनेशन, कॉस्ट्यूम संभालना और ये छोटी छोटी चीज़ें सीखी। फिर टीसीआर लिखते लिखते मुझे कैमरा में देख के पता चला मैं क्या क्या गलतियाँ करता था और ये कैसे कैसे संभाली जाती हैं। तो जो एक टेक्निकल जो इन्फॉर्मेशन मैं लैक कर रहा था वो उसमें से ली। उसके बाद फिर कुछ आ, मेरे गुरु थे, एक दो लोग जो मेरे गुरु बने जिन्होंने मतलब जो भी मुझे थोड़ी बहुत तालीम दी। आ, फिर मुझे लगा कि अब मैं दोबारा आ सकता हूँ। तो हाँ, दोबारा से हिम्मत बनी, फिर दोबारा वो प्रोसेस शुरू हुआ।
वहाँ से फिर दोबारा से आपकी हिम्मत बनी कि यार कि अब थोड़ा सा
आओ, left right centre, age height और ये सब कहाँ से हो, वो सब चलना शुरू हुआ। फिर से एक काम मिला। तो इस बार थोड़ी सी तैयारी थी, थोड़ा हाँ
हाँ मतलब थोड़ा सा कॉन्फिडेंस था वहाँ पे कि यार कि इस बार तो कर ही लेंगे।
हाँ, और थोड़ा ये आ, फटी भी बड़ी थी <laughs> क्योंकि अब जॉब तो छोड़ दी, गैप ले लिए, अब वापस वहाँ तो नहीं जाएंगे।
तो फाइनेंशियली कैसे मैनेज कर रहे थे आप उस टाइम पे यार कि बॉम्बे अपने आप में एक महंगी सिटी है, यहाँ पे भाई रहने के लिए पैसे भी चाहिए और बाकी सारी चीज़ें भी देखनी है, और एक्टिंग में आना है तो भाई फेस का भी ध्यान रखना है, बॉडी का भी ध्यान रखना है, कई सारी चीज़ें जो हैं जो मैनेज करनी पड़ती हैं।
हाँ। हाँ। हाँ, तो शुरुआत में तो क्योंकि जो फंड्स थे थोड़े बहुत बचे हुए उसमें हो रहा था। उसके बाद फिर किसी बहाने से माँ बाप ने सपोर्ट किया मुझे, मैं क्योंकि लास्ट रिजॉर्ट अपना वही होता है, अब कहाँ जाएंगे और, क्योंकि सारे दोस्त यार सब एक एक पॉइंट पे सब गायब होने शुरू हो जाते हैं कि ये हीरो बनने गया, ये, ये मुंगेरी लाल के हसीन सपने, इसका कुछ होना होना नहीं है, ऐसा वाला हो जाता है ना।
सही बात है।
तो फिर माँ बाप से खुल के बोला कि एक बार ये कोशिश करना चाहते हैं, माँ बाप बड़े सपोर्टिव हैं। तो माँ बाप ने कहा ठीक है चलो, हम हम भी तुम्हें जितना बैक कर सकते हैं वो करते रहेंगे। तो उन्होंने थोड़ा सा सपोर्ट किया, प्लस अब आग अंदर लग चुकी थी क्योंकि और कोई ऑप्शन ही नहीं है, अब या तो इस पार या फिर कहीं नहीं, कहीं के रहेंगे नहीं, क्योंकि जॉब से गैप ले चुके ऑलरेडी, और इतने बड़े कॉर्पोरेट्स के साथ काम करना, बीच में गैप लेना मतलब आपका प्रोफाइल ख़राब हो चुका है।
तो फिर थैंकफुली काम मिला और इस बार जैसे कहते हैं कि I started with experience, अनुभव के साथ शुरू किया, थोड़ा सा अनुभव जो हो गया था और मदद मांगना सीख गया था। दूसरा ये भी हो गया था, मदद मतलब अपने डायरेक्टर से, अपने को एक्टर से, सबसे मदद मांगना सीख गया था कि भाई ये समझ में नहीं आ रहा है, यहाँ पे आके मैं ब्लैंक हो रहा हूँ, क्या किया जाए।
सही बात है।
डायरेक्टर साहब से पूछा कि सर बताइए <laughs> कैसे इसको ब्रेक करूँ, ये क्या इस, इसको मैं किस तरह से तोड़ के लाऊँ, जो मेरे हाथ पैर नहीं खुल रहे हैं या मैं बोल नहीं पा रहा हूँ, वो सब। तो मदद की। फिर फिर मैंने धीरे धीरे उस तरह का ग्रुप बनाना शुरू कर दिया। मतलब मैं उठने बैठने लगा उन लोगों के साथ में जो थोड़े से दिग्गज हैं, कलाकार हैं, काफ़ी टाइम से काम कर रहे हैं।
एक्टर्स का। ओके।
जैसे मेरे एक बहुत पुराने मित्र हैं नागेश सालवान जी, पुराने एक्टर हैं, तो वो थे। और भी मनोज, अपने मोहन जोशी जी जो मराठी के थिएटर के बहुत बड़े दिग्गज हैं और टीवी, फिल्म, इन सब के भी बहुत पुराने कलाकार हैं। तो इन सब के साथ बैठ के बातें करना, एक्सपीरियंस इनके शेयर करना, छोटी-छोटी चीज़ें, बारीकियाँ ये जो बताते थे वो सीखते चले, अभी भी सीख ही रहे हैं। तो फिर धीरे-धीरे रास्ता बनाता चला गया भगवान। तो अभी आ, उस जो एक ब्रेक हुआ था बीच में जब मैंने धक्के खाए, उसका भी ये फ़ायदा हुआ कि अभी कोई डर नहीं है, मुझे किसी चीज़ का डर नहीं लगता कि काम है नहीं है, ना हो के भी बहुत सारा काम होता है मेरे पास। अभी जैसे मैं काम नहीं भी कर रहा हूँ कुछ टाइम के लिए, तो मेरे पास और बहुत सारे काम है करने के लिए कि जो पिछले दिनों मैंने अगर कोई गलत तालीम ली है तो पहले उसको वॉश करना है, वॉश आउट करना है, फिर जो आजकल चल रहा है वो देखना है, समझना है और उसके हिसाब से अपने आप को कुछ नया अपडेट करना है। तो यही जर्नी रही है अभी तक तो अपनी।
लेकिन गौरव, मैं एक चीज़ यहाँ पे जानना चाहूँगा यार कि एक तरफ वो लड़का था जहाँ पे कॉर्पोरेट में काम कर रहा है और उसको डर भी है यार कि या तो आर या पार वाली बात है।
हाँ।
बहुत सारे यार सेल्फ डाउट्स होते हैं यार, पता नहीं हो पाएगा नहीं हो पाएगा, कई सारे ऑडिशन तो मैं दे रहा हूँ और आपने जिस तरह से कहा भी भाई लेफ्ट सेंटर राइट, ये मेरा नाम, ये मेरी हाइट, ठीक है।
हाँ, हाँ।
और अब आज के तारीख में, आज के वक्त में ये वाले गौरव हैं जो कहते हैं कि अब मुझे किसी चीज़ का डर नहीं है।
हम्म।
क्या फ़र्क देखते हैं आप तब के गौरव में और अब के गौरव में?
फ़र्क ये है कि इसको इसको ये समझ में आ चुका है कि आ, मतलब कुछ तो मैं कर ही लूँगा लाइफ में, कुछ तो, हाँ, हाँ, कॉन्फिडेंस आ गया, कुछ तो मैं कर ही लूँगा।
अब मतलब थोड़ा कॉन्फिडेंस बूस्ट हो गया वो।
और दूसरा मुझे ये भी आ, समझ में आ गया है कि जहाँ चाह वहाँ राह तो मिल ही जाती है, ऊपर वाला है देखने के लिए।
सही बात है। मतलब आप अपने काम के प्रति लॉयल्टीज रखिए बस।
हाँ, मतलब बहुत बुरा टाइम भी आया, बहुत अच्छा टाइम भी आया, तो आ, कभी भगवान का साथ नहीं छोड़ा मैंने, माँ बाप का साथ नहीं छोड़ा, तो इसलिए शायद रास्ता निकल ही आता है कुछ ना कुछ।
क्या बुरा टाइम देखा उस वक्त आपने जो आपको लगता हो कि यार कि बहुत ज़्यादा मेरे लिए शायद पीछे जाने वाला मौका था वो, शायद अगर वहाँ टूट गया होता तो आज यहाँ नहीं होता।
बुरा टाइम वही था, पूरा एक जॉब पे रिस्क ले लिया, आपकी एक बंदी बनाई अच्छी, बहुत बढ़िया जॉब थी वो, आ, मतलब मेरे जितने भी कॉलीग्स थे वो, हाँ आधी दुनिया घूम चुके हैं सब लोग जो मेरे कॉलीग्स थे उसमें, और बड़े अच्छे अच्छे पैकेज थे सबके, बहुत अच्छा पैसा कमा रहे हैं, एक सुकून वाली लाइफ है, जो भी सैटरडे संडे मिला उसमें आराम कर लिया।
लोग जाना चाहते हैं यार वहाँ पे, तुम छोड़ कर आ रहे हो वहाँ।
मुझे कोफ्त ये होती थी कि भाई 300 लोग हैं ऑफिस में, मेरे साथ जो 9 लोग मेरी टीम में जो भी आ, काम कर रहे हैं, उसके अलावा मुझे कोई जानता नहीं है, मैं किसी को नहीं जानता, मैं किसी से बात नहीं कर सकता। हम लोग ऐसे अजनबियों की तरह घुसते हैं, अपने केबिन में जाते हैं, उसके बाद अजनबियों की तरह बाहर निकल जाते हैं। तो ये मतलब कितने दिन तक मैं ऐसी मोनोटोनस लाइफ जी सकता हूँ, क्योंकि जो कॉर्पोरेट्स में रह चुके हैं वो ये चीज़ तो फील करते होंगे कि आपको रोज़ वही आना है, वही घिसना है, वही जाना है। और मतलब ठीक है आप करते हो, पैसा कमाते हो, आप कई लोग एंजॉय भी बहुत करते हैं, लेकिन मैं शायद वो चीज़ एंजॉय नहीं कर रहा था। तो मुझे लगा it's time to move on, कुछ ऐसा करते हैं जिसमें मतलब मज़ा आए, यहाँ से अंदर से कुछ अच्छा लगे। तो जब उस टाइम पे रिस्क लिया, सब कुछ छोड़ छाड़ दिया, अचानक से आती हुई सैलरी बंद हो गई, फंड्स ख़त्म होने लगे और काम कुछ दिख नहीं रहा है, अंधेरा दिख रहा है सामने तो बस, क्योंकि वो हाइट प्रोफाइल और ये <laughs> लेफ्ट राइट सेंटर करते करते टाइम भी निकल रहा है, पैसा भी जा रहा है, क्योंकि चक्कर लग रहे हैं पूरे, कभी अंधेरी कभी बांद्रा, हर जगह जाता था मैं, और कुछ ऐसा फ्रूटफुल हो नहीं रहा है कुछ।
और लिंक्स कैसे मिलते थे कि यहाँ पे ऑडिशन हो रहा है, यहाँ पे काम मिल रहा है?
सब धक्के खा के, मतलब धक्के खाए, वहाँ बाहर कोई मिल गया लड़का, उससे पूछ लिया कि भाई बता यार कहाँ जा सकता हूँ, और उसने बोला वहाँ चला जा, वहाँ जाके क्या होने वाला है वो मुझे नहीं पता, लेकिन वो पहुँच जाता था। तो कई बार अच्छी लीड भी होती थी, कई बार बुरी होती थी, लेकिन इसी तरह से नेटवर्किंग शुरू की। फिर किसी ने बोला कि भाई एक वो बुक खरीद लो, डायरेक्टरी जो होती है फिल्म इंडिया वाली, उसमें देख लो। तो उसमें मैंने सारे प्रोडक्शन हाउसेस देख लिए और सबको जाके माथा टेक के आ गया सबके यहाँ पे कि चलो भाई सबसे मिल लिए, माथा टेक लिया, आप कहीं से तो कहीं से तो प्रसाद आएगा।
सही बात है,
तो जब कुछ नहीं हो रहा था और फंड्स ख़त्म हो गए, जेब खाली हो गई, और कह नहीं सकते क्योंकि ज़िद अपनी है, तो किसी से मदद नहीं मांग सकते, किसी से कह नहीं सकते।
सही बात है।
तो उस टाइम पे मैंने मुफलिसी जो चीज़ होती है वो बड़े करीब से देखी मैंने, बहुत करीब से देखी कि मतलब बॉडी भी बनानी है लेकिन खाने के लिए कुछ नहीं है।
और सारा पैसा इधर ही लगा देंगे तो फिर करेंगे क्या?
हाँ, और खा लेंगे तो फिर मतलब पहनेंगे क्या, जाएंगे कैसे, ऑडिशन तक पहुंचना है, वहाँ तक जाना आना, उसका क्या करेंगे। तो वो चीज़ बैलेंस करते करते ना वो मुझे सारे जितने आटे दाल के भाव जो आज तक नहीं पता लगे थे वो पता लग गए। फिर उसमें सात सात आठ आठ लड़के, वो तो खैर सभी की स्टोरी होती है मुंबई में, कोई बट कोई नई बात नहीं है, संघर्ष कोई नई बात नहीं है, सभी लोग करके आए हैं। तो मैं कोई विरला नहीं हूँ, कोई अलग नहीं हूँ। लेकिन आपने पूछा कि क्यों ये डर निकल गया, वो इसलिए निकल गया क्योंकि एक टाइम देख लिया वो।
कि इतना कुछ हो गया लाइफ में कि अब ये कुछ भी नहीं है।
हाँ, एक टाइम वो देखा, फिर उसके बाद एक टाइम वो भी था कि जब 2-3 साल मैंने एक बहुत अच्छा शो किया, दो दो शो किए, पैसे भी आ रहे हैं बहुत सारे, और भी मैं काम कर रहा हूँ, एड्स भी कर रहा हूँ, दुनिया भर के पैसे आ रहे हैं, कंफर्ट हो गया है, कंफर्टेबल लाइफ हो गई है, लेकिन अंदर से फिर वापस वही कीड़ा कि नहीं भाई अब तो बहुत कंफर्टेबल हो गया तू, कोई ग्रोथ ही नहीं है, कुछ कर कुछ कर। तो क्या किया, छोड़ दिया सब कुछ। अब छोड़ दिया सब कुछ तो भाई कुबेर का खजाना भी खाली हो जाता है, तो अपने खजाने जैसे वापस खाली हुए, वापस वही मुफलिसी आई।
सही बात है।
और अब अब फ़र्क ये था कि अब देख लिया ये, तो फिर यहाँ कैसे रहें,
यहाँ कैसे रहे, सही बात है,
तो ये ज़्यादा तकलीफ दे था। तो उसमें से भी निकाला अपने आप को, धीरे धीरे उसमें से भी निकले। फिर ये समझ में आ गया कि भाई ये सारी चीज़ें टेम्परेरी हैं, आपको एक चीज़ सीख लेनी है कि बस चाहे टाइम कुछ भी हो, आप अपना माइंडसेट सही रखो, आप खुश रहो, आप खुशी ढूंढ लो।
सही बात है, करेक्ट है,
तो मैं अभी क्या एक टर्म दी थी मुझे मेरी एक मित्र ने, समृद्धि ने दी थी, समृद्धि शुक्ला ने। मैं उसको ऐसी, मैं इससे शेयर कर रहा था कि यार मैं ना सबसे ज़्यादा बिलीव करता हूँ उस वाले रिलेशन में जो कहीं भी बैठ के मैं किसी के साथ भी बना सकूँ।
सही बात है,
कि मैं अगर चाय पीने बैठा हूँ और वहाँ पे कोई और भी मेरे साथ में बैठा है, तो उससे मैं दो मिनट बात की और हम एक दूसरे की जो भी जितना हम आ, उस, उस टाइम में जितनी बातें कर सकते हैं, एक दोस्ती हो गई।
करेक्ट है,
चलो मैंने उसके साथ एक बिस्किट डुबो के अपनी चाय में खा लिया, उसको भी एक बिस्किट ऑफ़र कर दिया, उसने मुझसे कुछ बातें कही, मैंने उससे कुछ बातें कही, कुछ हमारी चीज़ें आपस में एक्सचेंज हो गई।
करेक्ट है, करेक्ट है।
ट्रैवल कर रहे हैं, ट्रैवल करते हुए बहुत दोस्त बनते हैं मेरे। तो इस तरह का रिलेशन मैं हमेशा से रखता चला हूँ। तो अभी क्या है ना, अभी मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती, सबसे अटैच्ड बट सबसे डिटैच्ड, कि मैं हूँ सबके साथ में, लेकिन अगर कोई नहीं भी होगा तो फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब तो नहीं पड़ेगा, क्योंकि जब फ़र्क पड़ता था अपने आप को हर्ट करके और वो सब करके, समझ में आ गया कि भाई ये सब चीज़ें टेम्परेरी हैं। आपका ये यात्रा का एक पड़ाव है, इसके बाद दूसरा पड़ाव आएगा, पता नहीं ये लोग साथ में होंगे कि नहीं होंगे, लेकिन यात्रा तो आपकी है।
धोखे मिले हैं लाइफ में आपको?
हाँ बहुत मिले हैं। मुंबई जब आने वाला था ना मैं, तो वहाँ से हम बैठे थे, गरीब रथ एक ट्रेन आती है नॉर्थ से, उसमें बैठ गए और सारे जितने नंबर, जितने दोस्त लोग और जितने भी जानने वाले थे, कुछ जॉब के थ्रू, कुछ इसके थ्रू, एक एक आध रिश्तेदार भी थे, नाम नहीं लेना चाहूँगा मैं <laughs> क्योंकि घर वालों की रिश्तेदारी बरकरार है, वो नहीं तोड़नी मुझे। तो सबने कहा था कि बम्बई आओ तो हमें याद करना, बम्बई आओ तो हमें याद करना, अरे हम तुम्हारी मदद करेंगे। तो हम आ, रात को ट्रेन में मिलाया, नेटवर्क आ जा रहा था, तो उतना क्लियर नहीं हुआ, हमें लगा शायद हमारी आवाज़ नहीं जा रही होगी, नेटवर्क नहीं है, ये है वो है।
हाँ,
स्टेशन पर उतरे टाउन में, तब तक तो बोरीवली बोरीवली कॉन्सेप्ट था ही नहीं ना, हमें तो यही पता बम्बई मतलब हाँ वहाँ उतर जाओ।
सही बात, सही बात है, सही बात है। छत्रपति शिवाजी।
अब वहाँ उतर गए, वहाँ उतर के सबको फ़ोन मिला है, तो कोई आ, मतलब कोई इतनी गंदी स्लीप में चला गया कि वो दो बजे तक उठा नहीं है <laughs> किसी के घर पे अचानक से रिश्तेदार आ गए हैं, कोई ऑफिस चला गया, उसका पता नहीं है वो वापस कब आएगा, ये उसका कहना है।
हाँ, मतलब रीजंस क्या आप हमारे घर पे मत आओ।
और किसी हाँ, और ज़्यादातर लोगों का यही कहना था कि अरे कल बता देता। देखो भाई बता तो हम तुझे कब से रहे हैं, तूने तो बोला था आजा हम देख लेंगे। <laughs> तो ये बड़ा आई ओपनर हो गया। तो धोखा जिसको कहते हैं, ये सबसे बड़ा धोखा था मेरे लिए पहले दिन ही सबसे बड़ा धोखा हो गया था।
Correct me if I am wrong कि मेरे ख्याल से शायद ये वो लोग हैं जो कहते होंगे यार कि मुंबई कभी भी आना फ़ोन ज़रूर करना,
हाँ, क्योंकि जब वो दिल्ली आते थे तो मैं उनका बहुत ख्याल रखता था। तो
कि मुंबई आना यार कभी भी फ़ोन तुम ज़रूर करना मेरे को, मैं कहीं पे भी आऊँगा तुमसे मिलने ज़रूर आऊँगा।
तो अब इसको धोखा कहूँ या ये भी मतलब ये शायद मेरी एक्सपेक्टेशंस रॉन्ग थी। हाँ, बट अगर धो-, धोखा ऐसा ये वाला जब धोखा हुआ ना तो हम ऐसा हो गया, मेरे साथ जो एक, एक और दोस्त आया था उसको भी कुछ बनना था, हम दोनों शाम तक बस ऐसे ही घूमते रहे, हमें करना क्या भाई। तो एक ऐसी जो, अ, पाँच सौ छः सौ रुपये वाला जो एक होटल होता है वो रूम ले लिया, वहाँ पे, हाँ वहाँ पे रुक गए हम।
गेस्ट हाउस
तब अचानक एक इंसान जिससे कोई उम्मीद नहीं थी उसका फ़ोन आता है और वो कहता है यार तू मुंबई आया, तूने बताया नहीं यार कि मुझे फला फला ने बता दिया। मैंने कहा अच्छा उसने बताया लेकिन उसने ये नहीं कहा कि उसने मना कर दिया है। बोला उसको छोड़ो यार तुम मेरे पास आ जाओ। तो फिर इतने लोगों ने धोखा दिया लेकिन एक ने साथ दे दिया। तो मैं कह रहा हूँ जो एक रास्ता जो भगवान निकाल के रखता है तो वो निकाल के रख दिया था भगवान ने। तो सौरभ करके एक मेरे मित्र थे, कभी अगर वो ये देखेंगे तो उनको मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ सबसे ज़्यादा। तो बस एक उस आदमी ने साथ दिया, बाकी तो धोखे मिले हैं। और काम करने के बाद भी मतलब मेरा जो रीज़न है, जैसे बीच बीच में ब्रेक लेता रहता हूँ, ढाई साल का टीवी से पहले ब्रेक लिया था, ढाई साल का फिर अभी लिया था, फिर रिश्ता ज्वाइन किया। तो उसका सबसे बड़ा रीज़न यही है कि आ, मुझे जो ये फ़र्ज़ी रिलेशनशिप होते हैं या फ़र्ज़ी दोस्तियाँ होती हैं ना, ये मुझे पसंद नहीं है। और एक टाइम के जब बाद जब मैं उससे उकता जाता हूँ तो मुझे लगता है नहीं मुझे अब ब्रेक चाहिए, I want to meet real person, real जो लोग हैं मुझे उनसे मिलना है, उनके साथ घूमना है, ट्रैवल करना है, या फिर कुछ ऐसी, आ, ऐसे ग्रुप्स बनाने हैं, ऐसे लोगों में उठना बैठना है जो कि रियल हो। हाँ ये हो गया, तुम चाचा बोलो, ताऊ बोलो, भाई बोलो, अरे मेरा जिगरी बोलो, और जैसी शो ख़त्म हुआ है, जैसी काम ख़त्म हुआ और उसके बाद में आप गायब हो जाते हो। तो धोखों की बात तो ये है, ऐसे ऐसे धोखे मिले हैं। तो अब ऐसा बना लिया अपने आप को कि भाई धोखा ठीक है कोई बात नहीं, तू भी दे दे। <laughs> हाँ एक और हो जाएगा, एक और लेसन।
एक और हो जाएगा।
यही है जी, धोखे धोखेबाजी की तो इतना ही इतने ही धोखे मिले हैं बस।
तो मतलब ये तो कुछ ऐसे बताने वाले हैं और कुछ तो शायद ऐसे होंगे जिनको शायद बता भी नहीं सकते अभी पब्लिकली ऐसे।
पब्लिकली ऐसे आ, हाँ ऐसे ऐसे भी ऐसे भी हैं जो बता नहीं सकते, जो बता नहीं सकते। हाँ
ऑडिशन तो भाई हमने जितना फिल्मों में देखा हुआ है कि आपकी प्रोफाइल लेफ्ट एंड राइट, जिस तरह से मैंने अभी आपने बोला और आपने बताया कि भाई मैं तो यही कर रहा था कि उन्होंने स्क्रिप्ट पकड़ा दी और एक सामने वो है।
हाँ हाँ
कई बार कुछ लीड्स अच्छी भी निकल रही हैं, कई सारी कई बार लीड्स गलत भी निकल रही हैं।
हाँ गलत भी नहीं करते।
अच्छी वाली तो भाई जो ले रहे हैं,
कई बार तो ऐसा होता था कि मैं किसी मॉल की सीढ़ियों पे बैठा हूँ और एक आदमी आके मुझसे ऐसे कंधे पर हाथ रख था, आप एक्टर हो? मैं हाँ मैं बनना चाहता हूँ। तो ऐसे ऐसे है, कल आ जाओ और एक प्रिंट शूट करेंगे हम। तो अगले दिन मैं वहाँ पहुँचता हूँ और अंदर घुसते मुझे इतना बड़ा कपड़ों का ढेर दिखाई देता है। वो कहता है कि ये आपको कुछ जो भी पचास साठ चेंजेस हैं ये करने और मैं शाम को आपको दो हज़ार रुपये दूंगा।
तो वो करते करते मुझे समझ में आया कि भाई हर कोई जो आपको अप्रोच करता है वो सही आदमी नहीं होता। <laughs> क्योंकि शाम को जब मैं वहाँ से निकला तो मैं रास्ते में भी ऐसे ही कर रहा था कि ये कपड़े पहन रहा हूँ मैं, अभी भी इतने कपड़े पहन लिए थे मैंने। और ऑडिशंस में जो लोग मिलते थे, कई लोगों को सिर्फ ऐसा होता था कि चलो भाई आधे रास्ते कोई साथ में मिल जाए, जो जैसे ये ऑटो से जा रहा है तो मुझे भी छोड़ दे, हाँ, या हम साथ में चाय पी लें, या
हम्म, समझ रहा हूँ मैं।
हाँ, ऐ-, ऐसे वाले भी मिलते थे। और कई लोग बड़े जेन्युइन होते थे जो समझते थे कि यार ये भी ज़रूरतमंद, ये भी आया है कुछ बनने के लिए, तो उसकी मदद कर देते हैं।
पैसे का फ्रॉड हुआ आपके साथ में? पैसे का फ्रॉड हुआ कि कि यार इतने इतने पैसे दे दो और ये ये कैरेक्टर दिलवा दूंगा, इतना इतना कमीशन मेरा है, ये वाला कभी इस तरीके की कोई कोऑर्डिनेटर मिले आपको कोई?
पैसे का फ्रॉड नहीं हुआ। हाँ। हाँ। नहीं, ये, ये इसलिए नहीं हुआ क्योंकि मैं जिस इंडस्ट्री से आया हूँ ना, कॉर्पोरेट से, तो वहाँ थोड़ा पैसे की बात मैं समझ गया था कि कोई भी चीज़ अगर उसमें पैसा इन्वॉल्व है, है ना, और आप, आपके सामने कोई चीज़ पुख्ता नहीं है, तो कभी पैसे को इन्वॉल्व मत करो उसमें, पैसा किसी को मत देना। ये मतलब ये मुझे एक चीज़ क्लियर हो गई।
नहीं, लेकिन यार यहाँ पे ना काम की, काम की तलाश है, ठीक है, काम है नहीं, पैसे कमाने हैं, और पैसे कमाने के लिए भी पैसे कोई मांग रहा है कि इतने पैसे दो, इतना हमारा कमीशन होगा, then इसके बाद में हम तुम्हें ये वाला रोल देंगे, ये वाला कैरेक्टर देंगे।
हम्म। हाँ, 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 हाँ।
बॉम्बे में दो तरह की चीज़ें होती हैं। पहले हाँ,
एक तरह का मेरा बेवकूफ़ बना है मेरा बहुत, एक वाला मैं एक्सेप्ट करता हूँ, वो मेरा बहुत बना है। मुझे किसी तो एक गधे के बच्चे ने कहा था कि तू ना पार्टियाँ वार्टियाँ रख और लोगों को बुला। तो मैंने एक आध पार्टी रखी जब शुरुआत में फंड्स वाली वो थी ना स्थिति, तो उसमें पार्टियों में मैंने सबको बुलाया और सब जो भी एक दो लोग आए थे जो ऐसा लगता था कि भाई ये उस बड़े प्रोडक्शन हाउस में है, ये वो बड़ा डायरेक्टर है, वो सारे आके शराब पी के बहुत बड़े-बड़े वादे करते थे और अगले दिन उनमें से किसी का फ़ोन नहीं मिलता था, वो उठाते भी नहीं थे फ़ोन। तो ये एक दो बार ऐसा हुआ। फिर जिसने उठाया भी तो वो कोशिश कर रहा था कि भाई पोर्टफोलियो बनवा ले, पच्चीस हज़ार रुपये दे दे, तीस हज़ार रुपये दे दे, ये कर दे, बाहर चलते हैं, तू एक, एक काम कर, फंड्स इकट्ठा कर, हम एल्बम बना लेते हैं। तो एक दो बार ये करके मुझे समझ में आ गया कि भाई ये तरीका नहीं है नेटवर्किंग का, ये सही तरीका नहीं है। मुझे नहीं पता अगर कई लोग हो जाते हैं उसमें सक्सेसफुल तो, क्योंकि आप कई और चीज़ें भी होती हैं जिसमें लोग कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं, कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं तो हो जाता है उनका काम।
आपके पास में कोई ऐसा ऑफर आया अभी तक?
अरे बहुत शुरुआत में बहुत, उसके बाद तो क्योंकि, अ,
बताओ एक आध कोई, मतलब अप्रोच कैसे करते थे लोग, बोलते क्या थे?
बोलते नहीं है सब, इनडायरेक्टली बोलते हैं।
जैसे
जैसे अपने, अ, कॉरपोरेट्स में तो ये होता था कि अप्रेजल के नाम पे, प्रमोशन के नाम पे और इसके उसके नाम पे, अ, मुझे नहीं पता कि, अ, पुरुषों के साथ भी होता था कि नहीं, लेकिन महिलाओं के साथ होता था, ये तो मुझे पता है। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कोई फोर्स नहीं करता, लेकिन कह देते हैं, लालच दे देते हैं और लोग लालच में फंस जाते हैं।
कैसी लालच है, मतलब क्या है, काम की लालच के शो दे देंगे, फिल्म दे देंगे, म्यूजिक वीडियो दे देंगे।
हाँ, शो दे देंगे, फिल्म दे देंगे, आपका काम बनवा देंगे, आपको स्टार बना देंगे। तो फिर अब अपना क्या, अपनी भूख तो कभी वैसी वाली रही नहीं।
सही बात है।
अपने को तो ऐसा है कि भाई ये नहीं होगा तो फिर वापस चले जाएंगे, <laughs> फिर बन जाएंगे <laughs> तमाशा के रणबीर, वही कर लेंगे अपन, वहाँ भी हीरो ही हैं।
सही बात है।
लेकिन हाँ, यहाँ है बहुत भटकाने वाले लोग बहुत हैं।
क्या कैसे बोला उन्होंने आपसे?
मुझसे मतलब मुझे जो शुरुआत में जो लोग मिले उन्होंने किसी ने भी ऐसे डायरेक्टली तो बात नहीं की, लेकिन पहले तो वो भाईचारा दिखा के और उसके बाद चलो लेट्स हैव ड्रिंक. मैंने कहा यार ड्रिंक मैं करता ही नहीं हूँ, करता था लेकिन नहीं करता हूँ <laughs> क्योंकि मैं चूज़ करता हूँ मैं मुझे किसके साथ करनी है ड्रिंक।
सही बात है।
हाँ, और वो जैसे ही थोड़ी सी बातचीत आगे बढ़ती है,
और ये क्या कौन रहा है? ये लड़का कह रही है, कह रहा है कि लड़की कह रही है?
अरे दोनों लड़का लड़की महिलाएं पुरुष हर तरह के लोग मिलते हैं, हर तरह के विचित्र लोग मिलते हैं यहाँ पे। तो एक पॉइंट के बाद जब वो थोड़ा सा लहरात के बात करना शुरू करते हैं ना, आपको समझ में आ जाता है कि भाई ये काम नहीं है, ये कुछ और ही काम है ये।
लेकिन यार ये मेरठ के बंदे को समझ में आ रहा है ये सब मुंबई का ये सब कल्चर, जो मेरठ का लड़का जो आया है, जो जो दिल्ली वगैरह जो ढूंढ रही है।
तो ऐसे लोग हर जगह हैं। <laughs> ये यूनिवर्सल है, ऐसा नहीं है कि
नहीं मतलब यार कि काम के चक्कर में आपको इस तरीके की चीज़ें बोली जा रही हैं, लोग casting couch का जो रास्ता दिखा रहे हैं, जो
हाँ ये मैंने फिल्मों में, मतलब जैसे मधुर साहब की जो फिल्म थी उसमें हमने देख लिया था बचपन में, तो मैं शायद इसीलिए चक्कर में नहीं पड़ा, पढ़ते पढ़ते रह भी गया।
सही बात है,
जब हाँ, पढ़ते पढ़ते रह गया मैं,
पढ़ते पढ़ते रह गए। कैसे मतलब?
क्योंकि आप सामने वाले को देख के आप ये जज ही नहीं कर सकते कि यार ये ऐसा निकल सकता है या निकल सकती है। आप जज ही नहीं कर सकते। जब तक आपकी पट पे ऐसे हाथ ना आ जाए ना, तब तक आपको समझ में नहीं आएगा कि चाह क्या रहा है <laughs> या चाह क्या रही है। तो जब वो हाथ ऐसे पट पे गया तो यहाँ भी पट से समझ में आया कि अच्छा ये वो वाला है। <laughs>
अच्छा।
तो अब इनको बोलो, अब ये मतलब हाथ वाथ उठाना, लड़ना झगड़ना ये सब तो नहीं, क्योंकि सब जो है यार, जो जैसा है उसको आप नहीं बदल सकते।
सही बात है, सही बात है
आपको क्या नहीं करना वो आपको पता होना चाहिए। तो वहीं पे कहते हैं हाँ कि भाई साहब दो रोटी कम खाएंगे हम, कोई दिक्कत नहीं है।
कि आपको अपनी लिमिटेशंस पता है कि भाई
लेकिन अपने को सुबह उठ के जब शीशा देखना होता है ना, तो बड़े साफ स्वच्छ मन से देखना होता है, अपने आप को देख के गिल्ट नहीं होना चाहिए।
सही बात है,
तो कोई बात नहीं, आप नहीं, काम नहीं होगा ना हो ठीक है, लेकिन हमने तो ये सोचा था हम दोस्त हैं शायद। अभी अगर ये सब चीज़ आप तरीका सोच रहे हो तो ये तो नहीं होने वाला है। तो ऐसा करके आप ऐसे बड़े लोग भी कुछ मिले मुझे जो कि बहुत बड़े प्रोडक्शन हाउस के और बहुत लोगों के राइट हैंड लेफ्ट हैंड जो बताया जाता था। तो आ, बहुत कोशिश की गई मैनिपुलेट करने की, कुछ ऐसी ऐसी बातें करने की कि भाई देख लो ख़त्म हो जाओगे, कोई कुछ नहीं होगा।
क्या बात कर रहे हो, मतलब खत्म ही हो जाओगे।
और ये भाई साहब रिकॉर्ड है, मैं नाम नहीं लूँगा, मैंने सच में आज तक काम नहीं किया उन लोगों के साथ, होते होते नहीं हुआ। क्योंकि जब वो होने लगा था मैं नरेशन में बैठ गया, जाके कॉन्ट्रैक्ट साइन कर दिया, मिल लिया जो हायर अथॉरिटी है। उसके बाद उसके बाद रातों रात पत्ता साफ हो जाता है मेरा।
आज तक नहीं कर पाया। तो कहीं ना कहीं वो लोग की पावर्स हैं, लेकिन वो आपका करियर ख़त्म नहीं कर सकता।
मतलब चीज़ें होते होते रुक गई।
होने के बाद रुक गई। I have literally signed contracts, I have met the higher authority, CEOs और जो ओनर्स होते हैं वो सबसे मिल लिया।
okay.
मैं बात बहुत अच्छे बड़े प्रोडक्शन हाउस की बात कर रहा हूँ,
टीवी और फिल्म्स।
ले नहीं सकता नाम क्योंकि ठीक है, दुश्मनी क्यों बनानी है मुझे, नहीं करना काम वो मेरी चॉइस है, वो उनकी चॉइस है, लेकिन किसी का नाम ऐसे ख़राब नहीं करना चाहता।
बट लेकिन यार काम के नाम पे बेवकूफ़ बनाना भी तो गलत है ना भाई।
हाँ गलत तो है,
यार काम दे रहे हो ठीक है, लेकिन बेवकूफ़ बनाना वो बहुत गलत मानता हूँ मैं।
और अगर मैं उस चीज़ के काबिल नहीं था तो आपको तब नहीं समझ में आया जब आपने मेरे ऑडिशंस लिए, लुक टेस्ट किए, मॉक शूट किए, कॉन्ट्रैक्ट साइन किया, आपने मुझसे खुद आके मिल लिया, आपके दरबार में घंटियाँ बज रही हैं, भगवान का नाम लिया जा रहा है, और इतना आप अपने आप को बड़ा बता रहे हैं कि आप बिना भगवान का नाम लिए कुछ करते नहीं हैं, आपका मतलब हर चीज़ भगवान से जुड़ी हुई है, और उसके बाद आपके चेले चपाटे ये हरकतें करते हैं। नरेशन बैठ गया, नरेशन सुन लिया, सब कुछ हो गया, अब क्या बचा है यार, शूट पे जाना ही तो बचा था।
सही बात है।
फिर अगले दिन अचानक से कोई फॉलोअप करना बंद कर देता है, मैं फॉलोअप कर रहा हूँ तो कोई जवाब नहीं आ रहा है। फिर एक तीसरा जो अपना मित्र वहाँ पे कोई एक बैठा हुआ था जो इस प्रोसेस में अपना मित्र बन गया था, अपने जैसे ही लड़का छोटे शहर का आया हुआ, उससे पूछा तो उसने बताया कि भाई ये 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 तुम मतलब थे, लेकिन फिर वो आ, उन्होंने ऐसे ऐसे तुम्हारा पत्ता कटवा दिया है और वो अपने किसी बॉयफ्रेंड टाइप किसी को लेके आ रहे हैं।
चेंज कर दिया।
तो फिर मेरी ज़िद और गहरी हो गई। मैंने कहा कि अगर ये आदमी ये बोल के ये डिसाइड कर रहा है कि भगवान है तो भगवान तो नहीं है, भगवान तो यहाँ कोई भी नहीं है, मैं नहीं करूँगा इनके साथ काम।
क्या तो करना है। सही बात है।
मैं बहुत छोटा हूँ इस मामले में, उतना बड़ा नहीं हूँ, उस प्रोडक्शन हाउस से बड़ा नहीं हूँ, लेकिन कोई बात नहीं, करेंगे, और अच्छे लोग भी तो होंगे।
लेकिन ये एकदम शुरुआत की बात है या थोड़ा नाम बन गया था यहाँ तक?
ये मेरे दो शोज़ करने के बाद की बात है, नया भी नहीं था मैं उस टाइम इतना।
मतलब लोगों ने पहचाना शुरू कर दिया था, हाँ भाई gaurav sharma करके एक, एक बंदा है, ऐसे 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 काम किया, ये प्रोफाइल है और ये बंदा एक्टिंग करता है यहाँ पे। ओके, तो फिर बाद में वाला शो बना,
शो बना, हिट भी हुआ, बहुत बड़ा शो था वो टीवी का।
चला, हिट हुआ। उस टाइम पे क्या फील कर रहे थे?
कुछ नहीं फील किया मैंने, ठीक है, नहीं था किस्मत में, क्योंकि वो मिल भी जाता तो जैसे मैं आपसे अभी थोड़ी देर पहले बात कर रहा था कि सक्सेस तो असली तभी मज़ा है ना जब आप उसको एंजॉय कर पाओ। अगर आप अंदर से कुड़ रहे हो, आप अंदर से खुश नहीं हो, तो क्या फ़ायदा ऐसी सक्सेस का। खानी मुझे रोटी है, रहना मुझे, सोने के लिए मुझे ये सोफ़ा भी काफ़ी है, एक एक मतलब सिंगल बेड भी काफ़ी है।
सही बात है।
मैं राउंड बेड लगवा के या पंद्रह बीस तामझाम करवा के, या मैं खाने में ऐसा कुछ नहीं है कि मैं पिज़्ज़ा नहीं खा सकता, पिज़्ज़ा तो मैं वैसे भी खा सकता हूँ,
करेक्ट है।
जॉब करके भी खा सकता हूँ। इन चीज़ों के लिए मैं नोट तो नहीं खा जाऊँगा। <laughs> गाड़ी वही जो गाड़ी आ, मतलब बेसिक होती है वही बड़ी वाली गाड़ी होती है, जैसे रजनीकांत साहब जो बोलते हैं, तो वैसा ही है। अब इसके लिए आ, ये चीज़ों के कंफर्ट के लिए या वो शो हिट हो गया तो मुझे गिल्ट होने लगे, नहीं भाई वो मेरी किस्मत में नहीं था, वो मेरी चॉइस थी। जॉब छोड़ के आना मेरी चॉइस थी, भूखे रहना मेरी चॉइस थी, तो अब ये भी मेरी चॉइस है, मैं इसके लिए रिग्रेट नहीं करूँगा। और अब मेरा और ज़्यादा मतलब मैं अंदर से मजबूत हो गया कि अब तो करना पड़ मतलब करना पड़ेगा। अब ठीक है, ये सोच रहे हैं भगवान है तो भगवान तो ये नहीं है,
क्या नाम था शो का?
नहीं रखते हैं इसको सीक्रेट रखते हैं।
चलो ठीक है,
हाँ बड़ा शो था और हाँ लंबा चला।
लंबा चला। और जब वो शो आ रहा है, जब टीवी पे लोग उस कैरेक्टर को देख रहे हैं, तो उस टाइम पे क्या फील कर रहे हैं आप कि यार आज इस जगह पे मैं होता,
उस शो के सारे कैरेक्टर्स हिट थे,
हर कैरेक्टर हो
हर कैरेक्टर हिट था। लेकिन आपने मुझसे ये ये पूछा ना जो ये कॉम्प्रोमाइज़ casting couch वाला, तो वहाँ मैंने देख लिया वो कि है लोगों में पावर है, लेकिन इतनी पावर नहीं है।
तो फील हो गया वहाँ पे।
मैं सबके लिए कह रहा हूँ, जो भी लोग आ, अगर इस चीज़ से डरते हैं, किसी में भी इतनी पावर नहीं है कि आपका करियर ख़त्म कर दे, किसी में भी इतनी पावर नहीं है। क्योंकि और कुछ नहीं करोगे तो भाई किसी थिएटर ग्रुप से जुड़ जाना, प्ले कर लेना, नहीं तो आजकल तो स्ट्रीट परफॉर्मेंस करते हैं लोग, वो भी कर लो, भूख होनी चाहिए वो कर लो यार, क्या दिक्कत है, आर्ट है वो भी, दिक्कत क्या है।
सही बात है। लेकिन गौरव एक चीज़ मानते हैं यार कि इंडस्ट्री में किसी का बेटा होना या पहचान होना या किसी का कोई बड़ा नाम जुड़ा रहना साथ में बहुत ज़रूरी है आपको मतलब काम मिलने के लिए, अदरवाइज़ आपकी कोई वैल्यू नहीं है यहाँ पे। इस बात में कितनी सच्चाई है?
थोड़ा रास्ता आपका आसान हो जाता है, मतलब आप सीढ़ियाँ लांघ जाते हो, हम तो एक एक करके चढ़ते हैं ऊपर, तो जो ऐसे प्रिविलेज्ड थोड़े से होते हैं जिनका पहले से ही मतलब कोई है इंडस्ट्री में, कोई बड़े लोग हैं, तो उनको इतने ज़्यादा स्टेप्स नहीं चढ़ने पड़ते, वो सीधा ऊपर पहुंच जाते हैं।
कई सारे लोगों ने बोला है कि भाई कि हमारे पर प्रेशर और ज़्यादा था क्योंकि हम इनके बेटे थे या इनका हमारे साथ में नाम जुड़ा हुआ था, बट लेकिन पहला मौका पाने के लिए लोगों को सालों निकल जाते हैं भाई,
मैं यही इसी बात पे आ रहा था, मैं इसी बात पे आ रहा था। हाँ, इनको प्लेट ऐसे प्लेटर में मिलता है, सामने इनको ऐसे मिल जाता है।
और उस मौके तक आने के लिए पता नहीं क्या क्या आपने भी खोया है।
हाँ। तो ये मतलब बड़प्पन दिखाना बहुत आसान है कि नहीं हमें मिलता है लेकिन हमारे ऊपर भी प्रेशर होता है। भाई तुम्हें पहली बार में मिल गया, उसके लिए लोगों को कितना संघर्ष करना पड़ता है, कैसे पहुंचते हैं लोग। हाँ लेकिन ये बात है कि आप किसी बहुत बड़े सेलिब्रिटी के बच्चे हो और आपको बहुत बड़ा ब्रेक भी मिल गया है और आप उसमें कुछ उखाड़ नहीं पाते हो, तो आप फिर ज़िंदगी भर ट्रोल होते रहोगे। <laughs> ये चलता रहता है।
एक वो मुझे स्टेटमेंट याद आता है यार, यहाँ पे अनन्या पांडे ने बोला है कि, और सिद्धांत चतुर्वेदी की एक अगर वो आपने क्लिप वो देखी है जहाँ आपका स्ट्रगल या नहीं, एक कोई राउंड टेबल पे कोई इंटरव्यू था वो कि जहाँ आपका स्ट्रगल ख़त्म होता है, हमारा स्ट्रगल वहाँ से शुरू होता है।
हाँ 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 हाँ। कॉफ़ी विद करण, वो सुना था मैंने। हाँ, तो अनन्या ने यही तो बोला था ना कि वो कुछ आ, मैं करने वाली थी कॉफ़ी विद करण, और मैं मतलब वो उसको अपना स्ट्रगल बता रही थी, तो इन्होंने बोला कि भाई हमारा वहाँ ख़त्म होता है जहाँ से तुम्हारा शुरू हो रहा है, तुम इसको स्ट्रगल बोले, स्ट्रगल थोड़ी है, हमें स्टार बनना पड़ता वहाँ पहुँचने के लिए। <laughs> तो वो बात तो सच है, कोई गल, गलत बात नहीं है, सब माँ बाप अपने बच्चों को प्रमोट करते ही हैं, इसमें कुछ गलत नहीं है।
सही बात है।
हाँ,
मैं कह रहा हूँ ना यार, हर इंसान अपनी जगह पे ठीक है।
अब जैसे मुझे तो सबसे बड़ी तकलीफ़ क्या है, मैं बताऊँ आज की डेट में तो मुझे सबसे बड़ी तकलीफ़ ये है कि हम लोग वेब फिल्म टीवी सब हम लोग करना चाहते हैं, लेकिन जो बड़े कास्टिंग डायरेक्टर्स हैं, जो बहुत अच्छे कास्टिंग डायरेक्टर्स हैं या जो अच्छा बड़ा काम कर रहे हैं, हम सब कुछ छोड़ के पीछे यहाँ पे आए हैं, ठीक है। हम यहाँ पे एक जो कॉस्ट ऑफ लिविंग है वो बहुत हाई है, बहुत सारी तकलीफ़ें हैं, उसको झेलते हुए हम यहाँ पे काम के लिए भाग रहे हैं, धक्के खा रहे हैं, ठीक है। आपके यहाँ पे आके रोज़ रोज़ माथा भी टेकते हैं, और आप टैलेंट ढूँढने निकल पड़ते हो उन शहरों में जहाँ पे मतलब लोग अपने घर पे हैं, कंफर्ट में हैं।
सही बात है।
आप वहाँ क्यों जा रहे हो यार, यहाँ बुलाओ उन लोगों को, let them also go through this.
करेक्ट है।
आप हम जिसके लिए हम इतना आप कह रहे हैं दिन रात हम मेहनत कर रहे हैं, हम यहाँ सर्वाइव कर रहे हैं, सर्वाइव करना भी आसान नहीं है मुंबई में। आप यहाँ से मुंबई छोड़ के बाहर जा रहे हो टैलेंट ढूँढने के लिए। यहाँ आपके ऑफिस के सामने रोज़ हज़ार दो हज़ार लोग आते हैं, आपसे मिलते हैं, आपके ऑफिस में मतलब कहते हैं ना जो भी इंट्रोडक्शन देना है जो भी करना वो करके जाते हैं, और आप बता रहे हो कि आज आप चंडीगढ़ में हो, आज आप दिल्ली में हो, आज आप कानपुर में हो, टैलेंट हंट। अबे भाई टैलेंट तुम्हारे ऑफिस के बाहर खड़ा है, और वो टैलेंट जो धक्के खा चुका है, जो काम सीख चुका है, जो ट्रेनिंग ले चुका है,
बट लेकिन आपको ऐसा लगता है कि वहाँ पे टैलेंट हंट जो हो रहे हैं वो रियल है?
कहीं ना कहीं तो होता है वैसा भी, क्योंकि मैं तो आजकल तो मैं बहुत पढ़ रहा हूँ, और कुछ नहीं तो इन्फ्लुएंसर उठा लाते हैं। <laughs> क्योंकि ठीक है आप लाओ, आपको वैसी ज़रूरत है, बट भाई हमसे हमारा मौका मत छीनो ना, सबको एक साथ खड़ा करो।
सही बात है। जो काबिल होगा उसको मिलेगा।
हाँ, सबको एक साथ खड़ा करो, हो सकता है मेरे से अच्छा वो करता हो, लो आप उसको, लेकिन मुझे मौका तो दो यार।
सही बात है।
आपने तो मौका ही छीन लिया। मैं मतलब सब कुछ छोड़ के यहाँ आया हूँ, घर बार छोड़ के, माँ बाप छोड़ के, सब कुछ करके मैं यहाँ जिस भी तरह से रह रहा हूँ, सब कुछ निकाल रहा हूँ।
और आप यहाँ से चले जाते हो वहाँ टैलेंट हंट करने के लिए। तो अब मैं यहाँ से छोड़ के फिर वहाँ पहुँचूँ आपके पीछे पीछे कि नहीं मैं भी हूँ लाइन में, मतलब यहाँ तो लाइन में लगी रहा था, वहाँ भी जाके लगूंगा अब। कि आपको बम्बई आने की ज़रूरत नहीं है, पहले तो बम्बई आना होता था, अब आपको बम्बई आने की ज़रूरत, हम आ रहे हैं भाई आपके पास। मेरा बस इतना ही कहना है कि आप मौका देना।
आप गए आप गए हो किसी ऐसे ऑडिशन में जहाँ पे टैलेंट हंट चल रहे हो, जहाँ पे आप उसका हिस्सा बने हो?
मैं दिल्ली में मैंने ट्राई किया था।
कौन से में?
दिल्ली में जो नोएडा में जो वो बनी है ना अपना फिल्म सिटी, जो कि कभी मतलब बहुत ज़्यादा काम होता नहीं है वहाँ पे, मुझे नहीं पता वजह क्या है, है वहाँ पे भी फिल्म सिटी है लेकिन वहाँ पे मुंबई जैसा काम नहीं होता है। तो वहाँ पे मैंने ट्राई किया था ऐसे एक दो रियलिटी शो के लिए या उसके लिए, हाँ क्या झूठ बोल लगा, किया तो किया है।
रोडीज वगैरह।
तो फिर अपने को समझ में आ गया कि भाई ये अपने लिए चीज़ नहीं है, ये नहीं है।
सही बात है, हम एक्टर हैं, हम एक्टिंग करेंगे।
हाँ होता है, टैलेंट लोगों में होता है, वो निकल जाते हैं, पर मेरे में शायद वो टैलेंट नहीं है। वो टैलेंट भी हर किसी में नहीं होता है भाई। चलो मैं कह रहा हूँ इन्फ्लुएंसर्स का भी जो टैलेंट है वो मुझ में नहीं है शायद। मैं नहीं बना सकता ऐसे रात दिन वीडियोस या ऐसे रात दिन पिक्चर्स लेना, वो भी आसान काम नहीं है। आप सुबह उठते हो और सुबह से आपकी प्लानिंग शुरू हो जाती है कि आज मैं ये वीडियो, ये ट्रेंडिंग, ये ये, तो ये भी आसान काम नहीं है। जो भी चढ़ रहा है, जो भी चमक रहा है, वो जला तो है।
सही बात है।
तो वो चाहे स्टार की औलाद हो, वो इन्फ्लुएंसर हो, चाहे वो मेरे जैसा हो, चाहे वो कोई भी हो, अगर वो वहाँ पहुँचा है तो उसने कुछ तो किया है, वो जला तो है।
लेकिन भाई अगर आप कहीं पे ऑडिशन देने जा रहे हो, ठीक है, वहाँ पे लोगों को आपकी एक्टिंग देखनी चाहिए कि आपके वहाँ पे फॉलोअर्स देखने चाहिए?
यार ऑब्वियसली एक्टिंग देखनी चाहिए।
देखा क्या जाता है?
हाँ आजकल शुरू हो गया है ये, आजकल शुरू हो गया है, फॉलोअर्स और ये सब भी शुरू हो गया है, जो कि गलत नहीं है, लेकिन दूध का दूध पानी का पानी भी होता है।
तो ये कॉन्सेप्ट जो आ जाना, ये सही है कि गलत है?
मैं हाँ मैंने ऐसे मिलियंस वाले लोगों के साथ भी काम किया है, बट पंद्रह सेकंड का काम करना और फिर यहाँ आके जो एक एक लॉन्ग लॉन्गर फॉर्मेट में जब काम करना होता है ना आपको, जब आपको यहाँ प्रोसेस करना होता है, तो आपकी सारी परतें खुल जाती हैं, सब बाहर आ जाता है। ऐसा नहीं है कि इन्फ्लुएंसर एक्टर नहीं हो सकते, हो सकते हैं, हो सकता है बहुत कमाल के हों, तो उनको खड़ा तो करो सबको साथ में।
सही बात है,
आप ये पहले से ही हमारा मौका ख़त्म कर दोगे तो ये गलत है। आप मौका मत ख़त्म करो, आप रखो, चलो मेरे जो भी हैं, मेरे मेरे छः लाख तो भाई अभी ये इनकी देन है Anupama शो की और रिश्ता शो की और जो मैंने अच्छे अच्छे शोज़ किए हैं उनकी देन है, पर उन्होंने वो कमाए हैं रात दिन कंटेंट बना के और जो भी उन्होंने किया उसको बना के कमाए हैं, तो मैं उस चीज़ को डिग्रेड नहीं करूँगा।
ये गलत है, सही बात है।
लेकिन इससे हम दोनों वो मतलब हमें नापना नहीं चाहिए कि मेरे 600 हैं उसके 6 मिलियन हैं, तो ये छोटे बड़े नहीं हैं। हम सबको साथ खड़ा करो। आपको तो एक्टिंग देखनी है ना, एक्टिंग के लिए साथ में खड़ा करो, मौका दो सबको, वो अच्छा है तो वो करेगा, मैं अच्छा हूँ तो मैं करूँगा, तीसरा कोई अच्छा है तो वो करेगा।
कभी आपका कोई सिलेक्शन रुका है फॉलोअर्स की वजह से?
हाँ,
कि कुछ बहुत अच्छा मिल जाता है। एक तो वजह वो हो गई जो आपने बताया।
हाँ।
अब यहाँ पे मौका आता है दूसरा, अब नई जगह पे आप ऑडिशन देने गए हैं, नए लोगों से मिले हैं और कैरेक्टर आपके नाम हो जाता है, वो कैरेक्टर आपको मिल जाता है, लेकिन वो कैरेक्टर आपको इसलिए नहीं मिला क्योंकि आपके पास फॉलोवर नहीं है।
हाँ। अभी हाल ही में हुआ है, अच्छी बड़ी वेब सीरीज़ के लिए हुआ है।
अभी ओके, वेब सीरीज के अंदर भी ये सब हो रहा है।
हाँ, उन लोगों के साथ मैं ऑलरेडी एक वेब फिल्म कर चुका हूँ और उनका ये था कि हमारे इसमें ये हैं, हिना है और एक दो लोग हैं, तो मैं मैं अपनी तरफ से आपको ही पुश कर रहा हूँ, बस आपके फॉलोअर्स कम है, अगर ये एक मिलियन से ऊपर होते ना तो हो जाता। मैंने कहा तो भाई मैं इसमें क्या कर सकता हूँ कि बताओ हम बढ़ा देते हैं। मैंने कहा नहीं बढ़ाओगे वो रुकेंगे थोड़ी, वो तो आप फर्जी करोगे ना, तो फर्जी करके मुझे क्या फ़ायदा है, और कल को फिर उनके सामने खुल जाएगा तो ये तो और गलत बात है।
सही बात है, सही बात है,
तो ये आपका सिलेक्शन क्राइटेरिया है। बोलते हैं नहीं ये चैनल की डिमांड है, वेब प्लेटफॉर्म की डिमांड है। तो ये ठीक है भाई चलो कोशिश कर लो, अगर आप मुझे पुश कर सकते हो ऐसे में तो ठीक है, नहीं तो फिर मिलियन तो नहीं है मेरे, तो हुआ ही नहीं। फिर कहाँ इधर टिकट विकेट कटने की बात हो रही थी कि आप जाना है आपको यहाँ आउटडोर पे, ये निकलना है वो निकलना है, फिर अचानक से ये बीच में आ गया पिक्चर। तो होता तो है, कई बार छिन जाते हैं, लेकिन ठीक है, अगर इस चीज़ पे छिन रहा है तो मतलब वो काम सही नहीं है। फिर जो बड़े अच्छे नामी कास्टिंग डायरेक्टर्स हैं जो जो या जो बड़े अच्छे प्लेटफॉर्म्स हैं, नेटफ्लिक्स को थोड़ी फ़र्क पड़ेगा कितने फॉलोअर्स हैं, अमेज़न को थोड़ी फ़र्क पड़ेगा।
सही बात है,
फ़र्क तो उन प्लेटफॉर्म्स को पड़ेगा ना जिनकी खुद की रीच नहीं है।
सही बात है कि वो आपकी ऑडियंस को दिखाना चाहते हैं, आपसे व्यूज़ कमाना चाहते हैं।
हाँ, अब डिज्नी प्लस और स्टार प्लस का इतना बड़ा फ़ैन फॉलोइंग है, इतना बड़ा मतलब सब्सक्रिप्शन बेस है, सब्सक्राइबर बेस है, तो उनको फ़र्क नहीं पड़ेगा किसी एक दो मिलियन वाले से। वो एक दो मिलियन वाले के और चार मिलियन हो जाएंगे अगर वो आएगा यहाँ पे। तो जो मैं बता रहा हूँ, जैसे मुझे भी फॉलोअर्स बढ़ते हैं ना जब आप टीवी पे दिख रहे हो तो रोज़, तो किसी अगर प्लेटफॉर्म का ये कहना है कि हम तो इसको लेंगे ही तभी जब इसके इतने होने चाहिए, मतलब उनको चाहिए फॉलोअर्स।
सही बात है कि आप अपनी ऑडियंस हमें दो,
ठीक है, हाँ
हम आपको नहीं देंगे अपनी, हम आपको पैसे देंगे लेकिन आप हमें व्यूअरशिप दो।
हाँ, कि मैं तो आपके पास मांगने आया था, मैं एक्टर हूँ, आप प्लेटफॉर्म पर मुझे दिखाइए, कल को मेरा कुछ फ़ायदा होगा, दस लोग और देखेंगे जानेंगे मुझे, पर आप तो उल्टा मेरा वो देख रहे हो कि भाई मेरे पास क्या है, मुझे निचोड़ लो।
सही बात है।
तो जो बड़े कास्टिंग डायरेक्टर्स हैं उनके लिए फ़र्क नहीं पड़ता, बड़े प्लेटफॉर्म्स के लिए नहीं फ़र्क पड़ता है। जैसे आप आ, मुकेश छाबड़ा साहब के यहाँ जाओ आप, श्रुति जी के यहाँ पे जाओ, नहीं तो अभिषेक बनर्जी के यहाँ पे जाओ, तो इन लोगों के यहाँ इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये लोग बड़े प्रोजेक्ट करते हैं।
फॉलोअर्स वगैरह वाला मैटर इनके पास में नहीं है।
हाँ, ये लोग बड़े प्रोजेक्ट करते हैं, इनको इससे फ़र्क नहीं पड़ता। इनको पता है कि वो जो पाँच मिलियन वाला जो है वो ठीक है, सोशल मीडिया पे जो भी होता है होता है, लेकिन जब मेरे काम की बात आएगी तो शायद वो नहीं कर पाएगा।
सही बात है। लेकिन कहीं ना कहीं आप वजह मानते हैं कि आज के वक्त में शोज़ जैसे हुआ करते थे, आप भी लॉन्ग रनिंग शो के हिस्सा रहे हैं भाई, आपने भी सारी चीज़ें देखी हैं और इंडस्ट्री में आप इतना एक्सपीरियंस लेकर बैठ गए हो, आप आपको समझ में आता होगा कि भाई कि कौन एक्टर है, कौन एक्टर होने की एक्टिंग कर रहा है।
हम्म। हम्म। राइट।
आप समझ रहे हो?
हाँ।
एक टाइम के बाद में ना मतलब इतना तजुर्बा आ जाता है भाई, आपको वो सेंसेस आ जाते हैं कि यार कि ये तो एक्टर है या तो फिर ये एक्टर होने की सिर्फ एक्टिंग कर रहा है, एक्टर है नहीं ये, ये फालतू की सिर्फ हवाबाजी है और कुछ नहीं है।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ, वो समझ में आता है।
तो कहीं ना कहीं शो इसलिए वर्क नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि वो सिर्फ एक्टर होने की एक्टिंग कर रहे हैं।
मुझे ऐसा लगता है कि आपका जब तक कनेक्शन यहाँ से होगा नहीं ना, तब तक बात पहुंचेगी नहीं।
क्या वजह मानते हैं आजकल के शोज जो वर्क नहीं कर पा रहे हैं इतना?
सबसे पहले तो रिक्वायरमेंट ही ऐसी आती है, need tall fair and handsome, need tall fair and handsome. अब इसमें कहीं भी ये नहीं लिखा है कि ट्रेनिंग क्या होनी चाहिए उसकी, उसने काम क्या किया होना चाहिए, उसने कितनी मतलब किताबें पढ़ी हैं, कितना थिएटर किया है, या कितनी उसने पढ़ाई की है, या क्या उसने आज तक काम किया है।
सही बात है,
Need tall fair and handsome, this much budget और फ्लेक्सिबल टू दिस, बस। अब ये आपके क्राइटेरिया होंगे। तो इस क्राइटेरिया के लिए ना लोग बहुत सारे हैं जो नए नए आ रहे हैं, जो अभी एकदम फ्रेश आज उतरे होंगे ट्रेन से, एयरपोर्ट से, कहीं से आए होंगे और वो रेडी हैं। क्योंकि ज़्यादातर आप देखोगे टीवी पे 80% लोग वैसे ही हैं।
सही बात है।
80% जो हीरो है ना टीवी के, सब वैसे ही क्रू कट बाल, वो कुछ बड़े यहाँ यहाँ से वो वैसे चॉप किए हुए बाल, ऐसी एक आ, बनाई हुई दाढ़ी, पूरी शेप दी हुई अच्छी वाली, और गोरे गोरे चेहरे, लंबे चौड़े, और उसके बाद उनको बस खड़ा कर दो और जो उनको करना है वो बता दो, आप उनको बोलना तो वो बोल देते हैं और वो चल जाता है। तो इसलिए कई शोज़ होते हैं जो अपनी किस्मत से चल जाते हैं और कई शोज़ होते हैं जो कि जल्दी बंद होते हैं, इसी वजह से कि आप जो बात कर रहे हो वो आपके दिल से नहीं निकल रही तो दिल तक पहुंचेगी कैसे।
कभी आपके साथ में ऐसा हुआ है कि आपने कोई कैरेक्टर किया हो सिर्फ पैसे के लिए, दिल ने नहीं कहा हो कि यार कि ये करेंगे, दिल ने नहीं ना चाहा हो कि यार कि कैरेक्टर अच्छा नहीं है, ठीक नहीं है, I don't know, but लेकिन पैसे की ज़रूरत है तो कर लेते हैं।
हाँ।
कभी हुआ है आपके साथ में ऐसा?
हाँ, एक दो बार हुआ है ऐसा।
कौन से बारे में?
हुआ है, मतलब जैसे आ, रिश्ता भी, रिश्ता से पहले मैं दो ढाई साल ब्रेक पे ही था, वो मेरी खुद की ज़िद थी। तो एक शशि सुमित का शो करता था, वो करने के बाद में दो बैक टू बैक शोज़ किए उनके, उसके बाद मैंने ब्रेक ले लिया और खुद का कुछ करना था ऐसा दिमाग में था, तो खुद भी कोशिश की कुछ प्रोड्यूस करने की, वो उतना अच्छा कर नहीं पाया, उसमें भी लोगों ने बहुत धोखे दिए। तो फिर एक पॉइंट के बाद ऐसा लगा कि नहीं भाई, जो अपना काम है पहले, जो जिस वजह से हम यहाँ टिके हुए हैं वो करते हैं। वापस एक्टिंग में आए, थोड़ा वेब सीरीज़ फिल्में विल्में की, एक फ़िल्म रिलीज़ हुई, एक अभी होने वाली है, और वेब सीरीज़ भी की। बट उन ढाई सालों में काम करने वाला जो टाइम था वो एक ही साल का था, बाकी डेढ़ साल सिर्फ अपने ऊपर काम हो रहा था।
ओके।
हाँ, तो फिर टीवी का ऑफ़र आया, यही रिश्ता का ही ऑफ़र आया, और ये भी बड़ा सडन आया था कि ऐसा था कि रात को पार्टी वार्टी चल रही है, फ़ोन आया, कि सुबह आपको ऑडिशन के लिए आना है। मैंने कहा भाई हालत बड़ी ख़राब है यार, सुबह कैसे आएंगे? कि बोलते कैसी हालत है? कि बस यार आंखें वाँखें सूजी पड़ी हैं, रात भर सोए नहीं हैं और अभी तो पता नहीं और कितना लंबा चलेगा ये, क्योंकि सारे पुराने मित्र मिले हुए हैं, तो आप ऐसी हालत में ले पाओगे? बोलो आ जाओ, हमें वैसी हालत में चाहिए। <laughs> तो सुबह आधी, हाँ युवराज के कैरेक्टर में, तो आधी नींद में और सारे अपने मेरठ के भाइयों के साथ उठे बैठे थे हम लोग।
ये युवराज के कैरेक्टर के लिए है ना?
तो उसी जैसे वो एक होती है ना, उसी ऐंठ में हम निकले कि भाई चलो यार दे देते ऑडिशन, बहुत दिनों से ऑडिशन नहीं दिया, जाके ऑडिशन दे के आते हैं और हुआ तो करेंगे, नहीं हुआ तो नहीं करेंगे, क्या होगा। अब वहाँ पहुँचे तो आ, मतलब जिस तरह से हम थोड़े झूलते हुए पहुँचे थे उसी तरह उनको कैरेक्टर में भी चाहिए था। तो कास्टिंग डायरेक्टर ने आ, थोड़ा ब्रीफ किया कि ऐसे है, बिगड़ैल लौंडा है देहरादून का और एमएलए का बेटा है और बस लड़की के पीछे वन साइडेड लव, और ऐसा हो गया लड़की के पीछे पड़ गया है ज़िद्दी। तो अपने शहरों में ऐसा बहुत केसेस हमने देखे हैं और एक पॉइंट पर हमने भी ज़िद की है किसी को पाने की, तो मैंने फट से कनेक्ट कर लिया उससे। उसके बाद में बॉडी लैंग्वेज तो पता नहीं भगवान की कृपा से वही हो रखी थी। <laughs> वैसे झूलते हुए आए थे, वैसे ही हो रहा था कि यार हाँ आंखें भी बंद हो रही हैं, हाँ चलो चलो,
सो मेकर्स ने कहा कि यार परफेक्ट कास्टिंग मिल गई हमको।
हाँ। तो वो ऑडिशन वर्क कर गया, शाम तक कॉल आ गया, फिर आ, सर से मुलाकात हुई तो पहुंच गए सेट पे। सेट पे पहुंचे तो पहले ही दिन अपना महाबलेश्वर में जो शूट था वहाँ पे मुझे आ, इन लोगों का स्टाइल बड़ा अच्छा लगा। मैं धूप की वजह से और अंडर आइज़ की वजह से चश्मा लगा के गया था, उन्होंने कहा हाँ ये चश्मा पहन लो <laughs> जो हमारे डायरेक्टर सामने थे, तो वही चश्मा युवराज के लुक में पहन लिया। अब युवराज तो अच्छा चली गया ऊपर वाले की कृपा से, उसका वो चश्मा भी चल गया। तो लोगों ने मतलब कई बार तो ऐसा होता है कि लोग मिलते हैं, अरे आप वो पहनते थे ना, वो वो बहुत वो बहुत बढ़िया था। <laughs> अच्छा ओके इसकी बात कर रहे हैं, तो वो स्टाइल बन गया। और आ, क्योंकि उस कैरेक्टर में बहुत ज़्यादा मुझे करना नहीं था,
सही बात है,
वो सब चीज़ें मैं देख चुका हूँ, उस यूनिवर्स में पला बड़ा हूँ, तो अपने को पता है कि छोटे शहर के जो नेता वेता के जो लड़के होते हैं वो किस तरह बिहेव करते हैं, और जब वो किसी लड़की के पीछे ज़िद में पड़ जाते हैं, कि उनकी जो अपनी ऐंठ होती है ना अंदर से कि भाई मैं तो पिताजी एमएलए हैं और मैं तो उठवा लूँगा और मैं ये कर लूँगा, तो वैसे ही था कैरेक्टर भी।
करके रहूँगा।
<laughs> तो वो किया, डायरेक्टर्स ने बहुत फ्रीडम दी मुझे, डायरेक्टर्स ने बहुत फ्रीडम दी और उसी हिसाब से वो लार्जर देन लाइफ उन्होंने वो कैनवास भी रखा उसका कि आता है तो कभी गाड़ी के बोनट पे खड़े होके आता है पूरी आर्मी लेके, पचास लोग नाच रहे हैं और ये आके लड़की को प्रपोज कर रहा है, लड़की को पता नहीं घंटा कि ये कौन है। <laughs>
लेकिन कैरेक्टर में स्वैग था, स्वैग था उसमें, हाँ सही बात है।
स्वैग, हाँ स्वैग पूरा युवराज स्वैग ही है, युवराज का स्वैग ही है कि मतलब घर में,
कि मतलब आप सोचो यार कि मतलब उस लड़के के कैरेक्टर में कितना जलवा है वहाँ पर कि वो अपने में नाचने में लगा है यहाँ पे और लड़की को पता ही नहीं है।
हाँ हाँ मतलब लड़की के उसमें रेस्टोरेंट में जहाँ काम कर रही है या जो भी उसका खुद का रिजॉर्ट है, उसमें गैस ख़त्म हो गई है तो पूरा सिलेंडर का ट्रक लेके पहुंच गया। इंट्रोडक्शन ही वही था।
कि जैसे घर पे पति आके कहता है ना कि ये जी सुनती हो सिलेंडर लेके आया हूँ, तो लो मैं पूरा ट्रक उठा लाया, क्योंकि उसको ये लगता है कि मैं इसी से इम्प्रेस कर सकता हूँ। पावर है ना, तो पावर उसको तो यही गुमान है कि भाई मेरे पास, मैं एमएलए का लौंडा, क्या ये लड़की ऐसी पट जाएगी। और जब वो नहीं पटी तो ये ज़िद पे आ गया कि अब तो चाहिए, और उसी ज़िद में वो सब कुछ करता रहा। तो इनिशियली शुरू हुआ था बड़ा रुआब वाला और ये सब, लेकिन प्यार में आदमी मोल्ड होता है, प्यार में आदमी धीरे धीरे झुकना भी शुरू करता है।
सही बात है।
तो ये झुका भी, मतलब ऐसा भी हुआ कि कई जगह इसने उसने लताड़ दिया लड़की ने, थप्पड़ भी मार दिया, तो भी इसको इसको उसमें भी प्यार दिख रहा है, इसको दिख रहा है कि ये मानने वाली है, मतलब इसमें इसमें एक इमोशन तो आ चुका है नफरत का, प्यार तक आना बाकी है।
करेक्ट है।
<laughs> तो प्यार तक इसको मैं ले आऊँगा। तो वो लगा रहा, और लोगों को यही जो इसका ये कहते हैं ना अतरंगीपन जो था, ये बड़ा भाता था कि ये सीरियस बात करते करते अचानक मजाक में आ जाता है। ये क्या है, मतलब एक तरफ तो बंदूक बंदूक चलाने की बात कर रहा है और दूसरी तरफ बंदूक साइड में रख के कहता है कि अच्छा चलो ठीक है, एक काम करते हैं, मैं तुम्हारे हाथ में मेहंदी लगा देता हूँ। और विलन्स या जो भी ग्रे कैरेक्टर्स होते हैं, मुझे ऐसा लगता है कि उनका जो एक जो खूबसूरती है ना, वो उनकी वल्नरेबिलिटी होती है, कि वो जब वो वल्नरेबल हो जाते हैं ना तो बड़े पसंद आते हैं वो, कि हमेशा बंदूक ही चलाता रहेगा तो अच्छा नहीं लगेगा वो।
सही बात। सही बात है।
कभी वो बंदूक छोड़, बंदूक रख दी उसने साइड में और हाथ में लड़की के मेहंदी लगा रहा है। ये कितना अच्छा विजुअल है कि वो आदमी जिससे लोग डरते हैं बात करने में, साला गोली ना मार दे, वो बैठ के मेहंदी लगा रहा है।
सही बात है।
और लड़की भी ऐसी है कि यार ये वही है जो अभी एक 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 सीन पहले मेरी माँ को गोली मार चुका है। <laughs> तो ये बड़ा मज़ेदार लगता था लोगों को।
ये रिश्ता के हर कैरेक्टर का जो वहाँ पे किरदार जो है, महाबलेश्वर की बात हो ही जाती है वहाँ पे। क्या हुआ था भाई वहाँ पे?
हाँ, क्योंकि
क्योंकि कई सारे मैंने जो इंटरव्यूज वगैरह भी जो देखे, जो पास्ट में जो कंट्रोवर्सीज भी जो हुई हैं, वहाँ पे भी इसका जिक्र उठा।
हाँ। हाँ,
तो शूटिंग का क्या मतलब बहुत ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम थे वहाँ पे, टेक्निकली इश्यूज थे कि क्या हुआ था आखिरकार वहाँ पे?
कोई इश्यूज नहीं था, बहुत बढ़िया, एकदम पहाड़ों की गोद में हम लोग थे और बड़ा अच्छा इंतजाम कर रखा था प्रोडक्शन हाउस ने।
मैं एक मैं इंटरव्यू वगैरह सुन रहा था, मैं यहाँ पे शहजादा की मैं बात कर रहा हूँ, जहाँ पे उन्होंने कुछ बताया कि वहाँ पे डायरेक्टर ने उनसे कुछ बोला, उन्होंने कुछ ब्रेसलेट वगैरह पहन रखे थे, उन्होंने बोला इसको निकाल, तूने मुझसे पूछे कैसे निकाला, उन्होंने बड़ी बदतमीज़ी की।
हाँ। हाँ।
सो, क्या हुआ था एग्जैक्टली, अगर उसके बारे में कुछ बताना चाहो आप?
पता नहीं, ऐसी बदतमीज़ी मेरे साथ कभी हुई नहीं, और पता नहीं उसके साथ हुई हो मुझे नहीं पता, जिस चीज़ के बारे में मालूम नहीं, मैं कोई टिप्पणी करना नहीं चाहूँगा। बट हाँ, एक उड़ता उड़ता जो मुझे पता चला था कि वो भाई साहब कुछ तो नरेशन या कुछ चल रहा था, तो उसमें वो एयरपॉड लगा के बैठे थे सबके साथ में, तो यार ये तो है ना बदतमीज़ी, ये तो बदतमीज़ी है कि हाँ हाँ आपका नरेशन चल रहा है, रीडिंग चल रही है, जिससे आपका कैरेक्टर डेवलप होने वाला है, वो चीज़ स्क्रीन पे आने वाली है, आप पूरा प्रोसेस उसी से करने वाले हो, आप प्रोसेस में ही नहीं हो, आप लगा के बैठे हो।
मतलब एटीट्यूड का जो सब लोग ने बोला है, जो हर इंसान जो कहता है। ओके,
भाई कोई बड़ा नहीं होता, प्रोजेक्ट से बड़ा कोई नहीं है।
सही बात है।
तो अगर आप प्रोजेक्ट से बड़ा अपने आप को समझ रहे हो तो फिर तो नज़रों में आओगे ना लोगों की। और थोड़ा सा रिस्पेक्ट भी रखनी होती है अपने सीनियर्स की, आपके प्रोड्यूसर की, आपके डायरेक्टर की रिस्पेक्ट रखनी होती है। मैं कहता हूँ एक यंग लड़का 20 साल का भी अगर मास कॉम को कोर्स करके आ गया, वो डायरेक्टर बन गया, कुछ कुछ उसने फिल्म का कोई कोर्स कर लिया, वो आके डायरेक्टर बन गया, तो आपको उसको रिस्पेक्ट देनी पड़ेगी, तभी आपका काम भी अच्छा हो पाएगा। आप डायरेक्टर डायरेक्टर को डायरेक्टर नहीं समझोगे, आप अपने आप को सब कुछ समझ लोगे, तो वो भी बेचारा वो क्या करेगा, उसका जो विजन है वो उसको जस्टिफाई नहीं कर पाएगा। आप बना लो भाई किसी भी एक्टर से, तो मतलब होता है, बहुत विरले होते हैं वो लोग जो कि सिर्फ एक्टर चला देते हैं चीज़ों को। आप उतने विरले नहीं हो, आपको ये पता होना चाहिए। एक अपना खुद का ज्ञान भी इंसान को होना चाहिए।
सो, आप लोग को शूटिंग करने में कुछ प्रॉब्लम हुई वहाँ पे? आप लोगों के साथ में कुछ ऐसा हुआ?
मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, मस्ती मारी पूरी मैंने, पूरी मस्ती मारी।
ओके।
टाइम मिला पहाड़ पे चढ़ गए, उसके बाद टाइम मिला शाम को छत पे बैठ गए, इतनी बढ़िया वहाँ पे मतलब हल्की मीठी मीठी ठंड हो रही थी, प्रोडक्शन हाउस ने सारी फैसिलिटी दे रखी थी, कॉफ़ी वहीं पे आ रही है और खाना भी वहीं पे खाने को मिल रहा है, अच्छा खाना सब डाइट वाइट के हिसाब से, और सारे स्वीट लोग हैं, पूरी कास्ट बड़ी अच्छी, सब मतलब ऐसे ज़बान के भी अच्छे और व्यवहार के भी अच्छे। तो मुझे कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, मुझे बहुत मज़ा आया उस आउटडोर में, और शायद सभी को मज़ा आया। एक आदमी जिसकी आप बात करो शायद उसको मज़ा नहीं आया हो क्योंकि उसने अपनी दुनिया लेके चल रहा था वो।
लेकिन बहुत क्यों एडजस्ट नहीं हो पा रहा था वो बंदा वहाँ पे उस जगह पे, उस शूट के अंदर?
मुझे पता नहीं उसके एडजस्ट ना होने का कारण, जितना मैंने सुना मैंने आपको वो तो बता दिया।
नहीं, फिर भी लेकिन एक मालूम तो पड़ता है ना कि अगर हम साथ में किसी ये काम कर रहे हैं तो यार किसी की ना वाइब फील हो जाती है कि या तो किसी को ये लगता है कि यार कि ये बहुत बड़ा स्टार है, ये मेरे साथ में बैठने के लायक नहीं है, या तो फिर कि आपको लग रहा होगा कि यार कि यार मैं स्टार हूँ या मैं लीड हूँ, एक वो चीज़ भी आ जाती है कई सारे लोगों के अंदर।
हाँ। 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 इस इंडस्ट्री ने बहुत सारे स्टार पैदा किए, बहुत सारे स्टार्स को रातों रात मतलब ख़त्म भी कर दिया।
खत्म किया है।
अर्श से फर्श ऐसी कुछ भी, फर्श से अर्श, अर्श से फर्श ऐसी होता रहता है यहाँ पे।
सही बात है।
तो कभी दिल पे मत लेना स्टारडम को। और स्टारडम तो टेम्परेरी है, टीवी में तो बहुत टेम्परेरी है। जैसे एक दिन अखबार पढ़ के दूसरे दिन हम भूल जाते हैं ना, वैसी टीवी भी है। जब तक शो चल रहा है चल रहा है, और जब वो बंद होता है ना तो उसके बाद आपको वापस से दूसरा शो ढूंढना पड़ता है, वापस से दूसरी चीज़ें करनी पड़ती हैं। अभी वो जो बालाजी वाला जो एक टाइम था ना कि बन जाते थे एक बार तो वो फिर चलते रहते थे, मिहिर बन गया कोई तो बस उसके बाद वो बनते जा रहे हैं, बनते जा रहे हैं।
अभी वो खत्म हो गया है अभी।
हाँ, अभी वैसा नहीं है।
अभी यहाँ पे मैंने देखा है, मैंने बहुत एक, एक दो ऐसे शोज़ भी किए हैं जो बहुत बड़े शोज़ थे और जिसके आ, जो एक्टर्स थे वो अपने आप को फिल्म स्टार से भी बड़ा समझने लगे थे, लेकिन जैसे ही वो शो बंद हुआ उसके बाद वो रातों रात ख़त्म हो गए। क्योंकि आपका अच्छा एक्टर होना उतना ही ज़रूरी है जितना अच्छा इंसान होना ज़रूरी है।
करेक्ट है।
आप एक्टर भी उतने अच्छे नहीं हो और इंसान तो बिल्कुल अच्छे नहीं हो, और आपको लग रहा है कि एक आपको जो टेम्परेरी स्टारडम मिला है इस पर आप सर्वाइव कर लोगे, वापस स्टार बन जाओगे, ऐसा नहीं है।
लेकिन क्या वजह आप मानते हैं, या तो शूटिंग लाइन की मैं बात कर रहा हूँ, मैं टीवी के सेट्स की बात कर रहा हूँ या इंडस्ट्री की कह लूँ, या तो एक्टर्स का आपस में टशन वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर होता है, या तो फिर एक्टर्स का रोमांस।
हम्म। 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 हाँ।
और इसके बीच में जो पिसती है पूरी कास्ट, जो साथ वाले हो गए, जो कैरेक्टर्स वाले हो गए, जो कोई पापा प्ले कर रहे हैं या कोई मम्मी प्ले कर रही है या कोई भाई प्ले कर रहे हैं या कोई दोस्त प्ले कर रहे हैं, मतलब जो भी, जो एक हीरो को हीरो बनाता है या हीरोइन को एक हीरोइन बनाता है।
हाँ। हाँ। हम्म।
आप समझ रहे हो? क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि अगर ये दूसरी तरफ वाले जो कास्ट नहीं होगी ना, अगर ये सपोर्ट करने वाले नहीं होंगे ना, तो ना तो ये हीरो कभी बन पाएगा, ना तो कभी हीरोइन कभी बन पाएगी।
हम्म। हम्म। हाँ, सपोर्टिंग कास्ट, विलन्स, ये सब तो बहुत ज़रूरी है।
एक कहानी को तो कंप्लीट पूरा ये यही बनाते हैं ना।
कहानी कंप्लीट तभी होती है, हीरो हीरो तभी बनता है।
सही बात है,
जब तक विलन मार नहीं खाएगा तब तक हीरो हीरो नहीं बनेगा।
सही बात है,
जब तक घर में सास परेशान नहीं करेगी तब तक बहू आइडियल बहू नहीं बनेगी।
करेक्ट है।
<laughs> ये मैंने टीवी में बहुत देखा है, यहाँ पे बहुत होता है, क्योंकि रातों रात आप फेमस होते हो।
ओके,
तो कई लोग हैंडल कर पाते हैं, कई लोग नहीं कर पाते। कई लोगों को लगने लगता है कि भाई अब मैं स्टार हूँ। आप स्टार नहीं हो, आप ज़रूरत हो, क्योंकि आप दिख चुके हो, लोग आपसे कनेक्ट कर चुके हैं, तो आप सबकी ज़रूरत बन गए हो अभी कि चलो ठीक है, अभी ये हमारा मेन लीड है या ये हमारी मेन कास्ट है, ये ज़रूरी है दिखना, तो हम इसको पैम्पर करेंगे। लेकिन आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है कि जैसे ही वो वो जो फेज़ है वो ख़त्म होगा, तब आपका क्राफ्ट आपको बचाएगा। जब आपको लोग नापसंद करना शुरू कर देंगे तब आपको उनको वापस अट्रैक्ट करना अपने क्राफ्ट से, तब आपको अपने वो जो आप आपका अब तक चलता आ रहा है जिससे लोग बोर हो गए हैं उसको चेंज करना पड़ेगा आपको, कुछ नया लाना पड़ेगा आपको।
करेक्ट है,
क्योंकि आजकल तो ज़माना भी ऐसा चेंज हो गया, पंद्रह सेकंड की रील की पेशेंस है लोगों की,
सही बात है। वो भी चार सेकंड में अगर आपने उन्हें इम्प्रेस नहीं किया तो वरना वो भी स्किप है।
तो हाँ वो ऐसे कर देते हैं।
सही बात है,
तो जहाँ आपका आधे घंटे का शो चल रहा है, उस आधे घंटे में वो पहले पाँच मिनट में ही आपने उनको कुछ नहीं दिखाया तो वो आधा घंटा होल्ड भी नहीं करेंगे।
सही बात है।
आप सिर्फ इसमें कि नहीं मैं स्टार हूँ, मैं जो भी करूँगा वो चल जाएगा, नहीं चलता भाई। अब अब बड़े बड़े स्टार्स की फिल्में नहीं चल रही।
लेकिन इसके वजह से बाकी सारे जो क्रू को जो प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है कि वो एक्टर साथ में आने साथ में आने के लिए तैयार नहीं है, वो जो हुआ कि वो रिहर्सल नहीं करेंगे और इस तरह की कई सारी जो चीज़ें होती हैं।
होती है, बहुत प्रॉब्लम होती है। तो ये जो रिसेंट तो ये जो रिसेंट जो हुए हैं, जितनी भी ये सब बातें जो आई हैं न्यूज़ में कि ऐसे निकाल दिया एक्टर को, ऐसे इसके साथ में ये गलत कर दिया, तो वो भी तो गलत थे ना। ताली कभी एक हाथ से नहीं बजती।
सही बात है।
आपके सारे सीनियर एक्टर्स मार्क पे खड़े हैं और वेट हो रहा है कि भाई साहब या बहन जी आएंगे, दस मिनट पंद्रह मिनट और लगेंगे उनको, उसके बाद वो आराम से आएंगे, फिर उन्होंने रिहर्स भी नहीं की होगी, लाइंस भी नहीं पढ़ी होंगी, वो आके खड़े हो जाएंगे, फिर एडी वहाँ से क्यू देता रहेगा, बार बार कट होता रहेगा। जो बेचारे और बाकी लोग खड़े हैं जिसमें कुछ उम्र दराज भी होंगे वो थकेंगे, क्रू भी थकेगा, क्योंकि काम देर से शुरू होगा तो देर में ख़त्म होगा। उनके लिए तो टाइम ही वही टाइम है, सुबह उनको आना ही है, आधा घंटा पहले आना है, और फिर जाएंगे वो दो घंटा बाद क्योंकि आप टाइम पे नहीं आए।
कभी आपने कोई ऐसी प्रॉब्लम फेस की हो जहाँ पे दो एक्टर्स का आपस में क्लैशेस चल रहे हैं या ईगो चल रहा है, एटीट्यूड चल रहा है, प्रॉब्लम चल रहा है, यहाँ पे प्रॉब्लम आपको हो रही है?
मैंने एक बड़ा फेमस शो किया था दिया और बाती हम,
okay.
और ये तो मैं कहना चाहूँगा, मैंने वहाँ पे जो देखा ना, उसके बाद मुझे असलियत पता लगी टीवी की। वहाँ मैंने असलियत देखी, वहाँ मैंने देखा कि स्टार्स कैसे क्रिएट होते हैं, कैसे उनको क्रिएट किया जाता है। आप किसी को भी स्टार क्यों बना रहे हो, रखो ना उनको, एक्टर हैं यार, एक्टर की तरह उनको रखो। आपको उनको क्यों इतना पैम्पर करना है कि वो सर पे चढ़ जाए, और फिर वो सर पे चढ़े तो वो कान में <laughs> भी हैं, फिर आप शिकायत करते हो कि यार ऐसा कैसे हो गया। अरे होगा यार, तुम उसको क्यों बढ़ावा दे रहे हो? ठीक है, आपने उसको स्क्रिप्ट दी, आपने उसको कॉस्ट्यूम दिए, आपने उसको मतलब ये जो भी कैमरा सेटअप ये सब आपने दिया है उसको, उसके बाद वो हिट हो गया तो आप हिट हुए, उसको हाँ, उसको इतना इंपॉर्टेंस मत दो, इतना सर पे मत बिठाओ।
आपकी मेहनत हिट हुई है वहाँ पे।
तो बाद में फिर उसमें भी ऐसा हुआ, उन्होंने तो बहुत प्यार से रखा था सबको, लेकिन सेट पे आए दिन झगड़े, और आए दिन कभी कोई शूट छोड़ के जा रहा है, कभी कोई शूट छोड़ के जा रहा है, कभी सामने ही मतलब झगड़े हो रहे हैं, कोई कंट्रोवर्सी ज़बर ज़बरदस्ती कंट्रोवर्सी मतलब कुछ क्रिएट की जा रही है कि कोई रियलिटी शो मिल जाए, कुछ ऐसा हो जाए, ऐसी चीज़ें चल रही थी वहाँ पे।
क्या हुआ था वहाँ पे?
हाँ, ऐसा हुआ, मेरी आंखों के सामने हुआ है। और मुझे लगा यार ये बंदा, ये बंदी, ये इतने इतने सही लोग हैं, ये मुझसे इतना सही व्यवहार करते हैं, ये ये क्या हो क्या रहा है। फिर बाद में पता लगा कि हाँ भाई वो सब इसलिए हो रहा था, वो स्टेज था, वो इसलिए हो रहा था कि इनको फला फला ये शो में जाना है, रियलिटी शो में, तो उनको ऐसे विचित्र तरह के लोग चाहिए होते, तो ये अपनी विचित्रता दिखा रहे हैं। तो भाई दिखाओ, लेकिन ऐसे तो मत दिखाओ कि और पचास लोग परेशान हो रहे हो। <laughs> एक आध को जो भी तुम मतलब लड़ना चाहते हो जिससे बाहर जाके लड़ो, करो, सेट पे क्यों करना है?
और ये हो किसके बीच में रहते क्लैशेस? लीड्स के बीच में।
नहीं, और भी बहुत सारे उसमें तो बहुत सारे कैरेक्टर, उसमें सब लीड थे, उसमें सभी लीड थे। जब शो दो साल से ऊपर चल जाता है ना तो सब लीड हो जाते हैं। अब जैसे कुछ शोज में जिनमें मैं बीच में एंट्री ली, ली है मैंने, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा उनके <laughs> लेकिन उसमें भी मैं गया तो मैं अच्छे खासे लोग, एक शो किया करता था मैं, उसमें बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ के इंटरव्यूज़ लेता था मैं, तो मैं ही होस्ट करता था, मैं ही, मेरे शो में आते थे वो लोग। मैंने उनको भी नहीं देखा ये सब करते हुए। यहाँ दो साल से आपने एक शो कर लिया, शो हिट हो गया, आपको पैसे मिलने लगे अच्छे, आपने कुछ कमा लिया, एक आध घर बना लिया, गाड़ी बना ली, तो आप बदल गए एकदम से।
आप ऐसा वर्ल्ड कप जैसा तो कप लेके अंद-, अंदर सेट पे आते हो, वो कप ही आपका बता देता है कि भाई साहब ये अभी कुछ बन गए हैं, और फिर वही आप हरकतें करते हो जबकि आप हो कुछ भी नहीं।
क्या चेंजेस आप चाहते हैं जो टीवी में आना बहुत ज़रूरी है?
बहुत ज़रूरी है, सबसे पहले तो इनको पालना बंद करना चाहिए। मत पालिए इन लोगों को। क्यों पालना है?
पालना एज इन कैसे, मतलब मतलब कैसे, मतलब क्या ट्रीटमेंट दिया जा रहा है या फेवरेटिज्म हो रहा है आप कह रहे हो?
सब अपना काम कर रहे हैं। होते ही है फेवरेटिज्म तो, जग जाहिर है, नहीं होता है, बिल्कुल होता है। मैं जो बता रहा हूँ, बीच में जिस भी शो में मैंने एंट्री की है, मैं बहुत जल्दी बोर होता हूँ, तो इसलिए मैं बहुत लंबा फॉर्मेट करता नहीं। एक ही मैंने शो किया था दो तीन साल, उसके बाद में मैंने कभी आ, मतलब बहुत लंबे शोज़ किए नहीं हैं, क्योंकि मैं खुद बोर हो जाता हूँ। मैं ये फर्जी बना देख देख के ना, मैं एक टाइम पे फिर मुझे ऐसा लगता है कि नहीं अभी आई नीड माई टाइम, थोड़ा मी टाइम मिल जाए मुझे, मैं रिफ़्रेश होके आता हूँ, जो गलत सीखा है वो सब छोड़ देता हूँ, कुछ नया सीख के वापस आता हूँ। तो अब यही है, आपको इतनी इंपॉर्टेंस किसी को भी देना बंद करना चाहिए। किसी को भी इंपॉर्टेंस मत दो। अगर वो स्टारडम है वो शो की वजह से, वो क्रिएटर्स की वजह से है, वो जो लिखते हैं ना बैठ के रात दिन, वो उनकी वजह से है, या वो ऑडियंस की वजह से जो आपको देख रही है। फिल्म स्टार्स में नहीं देखा मैंने एटीट्यूड। फिल्म स्टार्स होते हैं इतने बड़े बड़े एक्टर्स, इतने कमाल के एक्टर्स, जो एक लाइन भी बोलते हैं तो उस एक लाइन से पूरी फिल्म हिट हो जाती है। उनमें नहीं होता। तुम दिन में एक हज़ार लाइन बोल रहे हो और वो लाइंस की वजह से तुम हिट नहीं हो, हिट हो तुम शो की वजह से।
सही बात है।
और तुम्हें गुरूर आ रहा है कि तुम कुछ बन गए हो, तुम कुछ नहीं बने हो। तो बीच शो में जब भी एंट्री मैंने मारी है, मैंने यही देखा है कि उन सबको इतना ज़्यादा पाला जाता है, इतना ज़्यादा पैम्पर किया जाता है कि वो अपने आप को कुछ और समझने लगते हैं।
आपने एक बात कही थी, जब मैं Anupama के सेट पर पहली बार गया तो पहले दिन मैंने खुद को वहाँ पे बहुत अकेला पाया।
हाँ, उसका मेरे ख्याल से सबसे बड़ा रीज़न तो ये था कि चार साल बाद कोई एक एक्टर है वो गया है और उसकी जगह कोई नया बंदा आया है। और मैं सेट पे हमेशा ऐसे ही जाता हूँ। मेरा मतलब ये एक एक मेरे गुरुजी ने बोला था कि भाई साहब तुम्हें एक तो चप्पल उतार के घुसना चाहिए काम की जगह पे, मतलब चप्पल मतलब जो आपकी ईगो है ना, आप बाहर रख के आओ।
सही बात है।
दूसरा, आप कब कहीं भी किसी भी जगह, कहीं कोई भी काम की जगह है, चाहे वो छोटा प्ले है, नुक्कड़ नाटक है, आपकी फिल्म है, आपका सीरियल है, कुछ भी है, वो आपके पूजा की जगह है। तो वहाँ आप जब आओगे तो आप एक नोबडी बन के जाओ, जाओ, सीखो, करो, कुछ नई चीज़ में ढलो। आप कोई भी बैगेज लेके जाओगे ना, वो दिखेगा, वो असर करेगा।
तो मैं जब भी घुसता हूँ किसी भी सेट पे तो मैं यही सोचता हूँ कि ये मेरा पहला दिन है। मैं वो जो एक टाइम मशीन होती है ना, वो टाइम मशीन सी मैं बैठ जाता हूँ और मैं जाके देख, याद करता हूँ कि गौरव देख वो वो दिन याद कर। एक बड़ा ख़ास दिन है मेरा उसमें जो मैं हमेशा याद करता हूँ। सागर फिल्म सिटी हुआ करती थी वडोदरा में, तो मैं वहाँ गया था कोई तो एक एपिसोडिक ऐसी करने, एक आध लीड शो कर लिया था मैंने और उसके बाद मुझे काम मिलना थोड़ा बंद हो गया था क्योंकि काम आता नहीं था। तो वहाँ मैं वो एपिसोडिक करने गया और मैं बहुत खुश था उस दिन कि वापस से काम मिला है, कुछ करना है। वहाँ पे मैंने पैर रखा और मैं देख रहा हूँ साधु साहब सिगरेट पीते हुए जा रहे हैं, वहाँ से भालू चप्पल पहन के घूम रहा है, मतलब कॉस्ट्यूम ड्रामा और वो सब था वहाँ पे। और मुझे वापस से ऐसा लगा कि अब मैं इस, ये जो इतनी खूबसूरत दुनिया है इसका वापस पार्ट बन रहा हूँ। ये भूलना नहीं है यार, ये जो पहला कदम तूने वापस रखा है ना, इसको, इसको याद रखना हमेशा। तू हमेशा ऐसी पहला कदम रख सेट पे। तो अभी बीच में शो में किसी में मैं घुसता हूँ तो मैं वैसे ही घुसता हूँ, लेकिन अकेला जब फील करता हूँ मैं, जब लोग एक्सेप्ट नहीं करते हैं। क्यों नहीं एक्सेप्ट कर रहे हो भाई?
Anupama में भी आपको ऐसा फील हुआ कि वहाँ के लोग भी एक्सेप्टिंग नहीं है आपके प्रति?
हाँ, टू बी ऑनेस्ट, मतलब मुझे प्रोडक्शन हाउस ने बहुत कंफर्ट किया था। आ, मतलब जब मेरी मीटिंग हुई आ, राजन सर से, विवेक जी से, सब लोगों से मीटिंग हुई, तो एकदम एक, क्योंकि मैं रिश्ता करके आया था तो मुझे एकदम बच्चे की तरह उन्होंने ट्रीट किया और बहुत प्यार से उन्होंने बोला कि कल से तुम्हारा ये सेट पे पहला दिन है, जाओ और अच्छे से सेट एन एग्जाम्पल, अच्छे से काम करना, बढ़िया से, ऑल द बेस्ट, ये सब हुआ।
जी।
सेट पे मैं पहुंचा तो सेट पे बड़ा थोड़ा अजीब माहौल था, क्योंकि एक चार साल से एक जो लड़का जो कर रहा था वो उसका अचानक चले जाना और उसकी जगह मेरा आ जाना, तो वो लोग एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे यार।
जी।
मतलब उन्होंने ये सोचने की बजाय कि एक्टर रिप्लेस हुआ है, उन्होंने ये लगा कि उनका कोई अपना चला गया है और उसकी जगह कोई अजनबी आ गया है।
मतलब उन्होंने वो चीज़ इतनी पर्सनली ले ली वहाँ पे।
हाँ, जो मुझे बड़ा अजीब लगा और बहुत एविडेंट था, बहुत एविडेंट था। मतलब आप, आपका पहला दिन जब होता है तो मैं मैं स्पेशली जब मैं किसी के साथ काम कर रहा हूँ, जब मैं अपना एक शो किया करता था तो उसमें कोई भी नया आता था तो we use to welcome him और हर, हम उसको कंफर्ट कराने की कोशिश करते थे, क्योंकि वो जितना कंफर्टेबल होगा उतना अच्छा काम होगा।
सही बात है। उतना अच्छा काम होगा, बॉन्डिंग उतनी अच्छी होगी।
क्योंकि हाँ, उसका पहला दिन है, वो नर्वस हो सकता है, तो आप उसको जितना कंफर्टेबल कर दोगे उतना अच्छा आपका सीन निकल के आएगा।
जी।
लेकिन यहाँ कुछ अलग ही लगा मुझे।
जी।
यहाँ मुझे ऐसा लगा कि ये तो आ, क्या यार, मतलब इनको ऐसा लग रहा है कि मैं किसी की जॉब छीन के आ गया हूँ, या उसको निकाला मेरी वजह से गया है, या वो चला गया और मैं कैसे आ गया।
हाँ, तो लोगों का उस तरह से मुझे देखना और फिर उस तरह से मेरे साथ बिहेव करना, मतलब मैं जैसे फ्रेंडली मैं आगे बढ़ के सबसे बात करता हूँ और उधर से सामने से रिस्पॉन्स बड़ा अजीब आ रहा था मुझे। मैंने बहुत कोशिश की, फिर उसके बाद एक पॉइंट पे मैंने गिव अप कर दिया। तो मैं सिर्फ अपने डायरेक्टर साहब के पास गया, मैंने कहा सर आ, आ, मेरा फर्स्ट डे है, मैंने जो आ, थोड़ा बहुत मुझे आ, जो भी दिया गया इन्फॉर्मेशन दी गई और जो भी मुझे बताया गया कैरेक्टर के बारे में, जो क्रिएटिव से मेरी बात हुई वो है, प्लस मुझे बाकी कहीं से कोई इनपुट नहीं मिल रहा है, तो मैं आपके साथ थोड़ी देर बैठना चाहूँगा।
सही बात है। कि आप मुझे कैरेक्टर समझाओ कि मुझे करना क्या है।
हाँ, तो वो डायरेक्टर्स के साथ में मैं बैठा, और क्योंकि वहाँ पे ना बहुत सलाह देने वाले बड़े लोग थे कि वो ऐसा करता था, वो ये करता था, वो ये कर, तू ये कर, ऐसा कर, वैसा कर। मैंने कहा अगर ये सब ही करना है तो वो तो वो कर ही रहा था ना, मुझे भी तो कुछ करने दो, मुझे भी कुछ करने दो, हो सकता है कुछ अब नया निकल के आ जाए।
करेक्ट है।
लोग वहाँ पे क्या चाह रहे थे, जो भी उनके आ, बड़े क्लोज थे, वो सबको ये था कि यार जो हमने देखा है, जैसा वो करता था, आप वैसा ही करो।
जी। हमें वैसे चाहिए।
मेरी अप्रोच हमेशा डिफरेंट ये होती है, मैं ये सोचता हूँ कि जो कैरेक्टर है उसकी उसकी पूरी आप बैकग्राउंड जान लो, फिर आपके पास जो मटेरियल है जिसमें राइटर ने पूरा अपना दिल निकाल के लिखा है, जो डायरेक्टर अपना विजन लेके चल रहा है, आप वो सब पे ध्यान दो।
जी।
फिर आप अपना एक एक नया कैरेक्टर जो है, जो आ, मतलब गौरव ही है, गौरव चेंज नहीं होना चाहिए, गौरव ही है, गौरव को तोशु बनना है, तोशु जैसा बिहेव करना है।
सही बात है।
तो behave is the word. I don't want to act like Toshu, I want to behave like Toshu.
Correct है।
कि अगर गौरव बेटा है Anupama का और वो नालायक है और स्पाइनलेस है और मतलबी है, तो वो कैसा बिहेव करेगा। मेरी अप्रोच ये होती है सीधी, मुझे किसी को कॉपी नहीं करना। उसने अच्छा किया, बुरा किया, बहुत कमाल का किया, मुझे नहीं पता। मेरी तो अप्रोच ये होती है कि भाई अगर ये मुझे लेके आए हैं तो I should give something. जो मैंने ट्रेनिंग ली है, जो मैंने सीखा है, उसमें से भी कुछ कुछ निकल के आना चाहिए।
लेकिन बुरा लगा आपको जब आप सामने से लोगों से मिल रहे हो, सामने से आप लोगों से बात कर रहे हो, आप इनिशिएट कर रहे हो कि भाई कि शायद मैं कैरेक्टर को बेटर तरीके से पकड़ पाऊँगा तो बेटर परफॉर्म कर पाऊँगा, अच्छी परफॉर्मेंस दे पाऊँगा, जिसमें आपके लिए भी बेटर रहेगा, वो शो के लिए भी बेटर रहेगा एंड ऑडियंस को भी जो अच्छा लगेगा।
हाँ, हाँ, मैं वही एक्सपेक्ट कर रहा था, लेकिन उनमें एक्सेप्टेंस ज़्यादा दिखी नहीं मुझे।
किसने सबसे बुरा फील कराया?
पहले दूसरे दिन मुझे एक्सेप्टेंस दिखी नहीं।
किसने सबसे बुरा फील करवाया उस वक्त?
अब ये तो मैं नहीं कहूँगा, मतलब <laughs> उनकी भी शायद इंटेंशन वो थी नहीं, वो क्योंकि जो वो चार साल से देखते आ रहे थे उनको लग रहा था यही फ्रेम है।
मतलब हल्के में ले रहे थे वो लोग।
हाँ नहीं, यही फ्रेम है, यही हो सकता है कि तोशु ये ही कर सकता है, उनको ऐसा ही लग रहा था। मुझे लगा कि हाँ तोशु ये कर सकता है, पर इसका अंदाज़ अलग हो सकता है।
सही बात है।
कर सकता है, अंदाज़ अलग हो सकता है। Why can't he be sweet but मतलबी? क्यों स्वीट मतलब ही होते हैं ना यार, बहुत होते हैं
सही बात है, सही बात है।
ऐसे बढ़िया एकदम, अरे भैया क्या लग रहे हो, अच्छा भैया सुनो दस रुपये दे दो यार, मुझे दस रुपये की ज़रूरत है, दस रुपये दे दे, तू, तू नहीं देगा तो अच्छा दोस्त नहीं है मेरा। अब ये दोनों ही अप्रोच हैं।
दोनों अप्रोच है।
अब इसमें से आप कौन से रखना चाहते हो? मैं तो चाहूँगा कि मैं स्वीट ही रहूँ ना यार, ठीक है, हाँ अच्छे लग रहे हो यार, दस रुपये दे दो, क्या हो गया, नई शर्ट पहने हो यार, पैसे तो होंगे तुम्हारे पास में।
सही बात है। अच्छे लग रहे हो, दस रुपये दे दो। करेक्ट है,
तो मेरे पास में स्कोप है फिर आगे दोनों तरफ खेलने का। मैं उसका सगा भी बन सकता हूँ और मैं उसका सौतेला भी बन सकता हूँ। I am standing on that thin line, कहीं भी इधर भी जा सकता हूँ, इधर भी जा सकता हूँ। और ऑडियंस को पता है कि ये तो मतलब ही है, ये तो काम निकालू है, तो ये जो भी कर रहा है ये काम निकाल रहा है।
सही बात है,
बट उसमें मेरा क्राफ्ट भी तो पता लगना चाहिए लोगों को, ये भी तो पता लगना चाहिए कि यार ये तो करना ही है, लेकिन इसको करने के और कितने तरीके हैं, अप्रोच करने के कितने तरीके हैं। एक बच्चा होता है जो माँ का ऐसे पल्लू पकड़ के खींचता है, माँ खाना खाना खाना, और दूसरा होता है मम्मी मुझे भूख लगे, रोना शुरू कर देता है। तो इससे रोने वाले के खाना को जल्दी मिलने के चांस होते हैं, क्योंकि उसे चुप कराना है तो माँ भी, माँ का भी दिल पसीज जाता है, ले बेटा तू खाना खा ले।
सही बात है।
और जो, जो दूसरा जिद्दी वाला जो पल्लू खींच रहा है ना, उसको चांटा भी पड़ सकता है, खाना मिलेगा अल्टीमेटली, लेकिन चांटा पड़ सकता है उसको।
इरिटेट कर रहे हैं वो कैरेक्टर वहाँ पे।
हाँ, तो मुझे चांटा नहीं खाना, <laughs> प्यार से काम निकाल लेना है। तो मुझ, मेरा, मैं ये लेके चला था। फिर वहाँ पे लेकिन सब लोगों को एक्सेप्टेंस नहीं थी, जितने भी लोगों के साथ मैंने इनिशियली काम किया उनको कोई एक्सेप्टेंस नहीं थी एक दो दिन तो। मेरे डायरेक्टर्स को थी, डायरेक्टर्स ने तो मुझे बहुत सपोर्ट किया। मैंने एक बार तो शॉर्ट रुकवा के मैंने पूछा, मैंने कहा सर आप जो चाह रहे हैं मैं वो करूं या ये जो चाह रहे हैं मैं वो करूं, क्योंकि मैं तो आपका वाला करना चाहता हूं,
अच्छा, ये आपने बोल दिया वहाँ पे, सब खड़े हुए थे वहाँ पे,
मुझे इस पॉइंट पे आना। हाँ, क्योंकि एक, एक टाइम के बाद में ना मैं लड़ना नहीं चाहता सेट पे किसी से।
मतलब बात वहाँ तक भी आ गई थी।
हाँ, मुझे किसी से आर्ग्यूमेंट नहीं करना होता, और स्पेशली तब नहीं करना होता जब मैं सीन कर रहा होता हूँ। तो बड़ा पोलाइटली, बहुत प्यार से मैं यही कहता हूँ कि देखिए आप जो कह रहे हैं वो भी सही है, वो जो कह रहे हैं वो भी सही है, लेकिन वो डायरेक्टर है किसी रीज़न से, उनके विजन को ट्रस्ट करता है चैनल भी और प्रोड्यूसर भी और सब लोग भी।
सही बात है।
उन्होंने शो बनाया, शो इसलिए हिट है।
और 200 लोगों की यूनिट अगर एक बंदे के अगर दम पे खड़ी है तो उसको महत्व देना बहुत ज़रूरी है वहाँ पे।
हाँ, तो मैं उसकी सुनूंगा।
करेक्ट है।
तो अगर वो कह रहा है कि नहीं, तो सर ने छूटते बोला कि गौरव तुम करो, तुम्हें किसी की नकल करने की ज़रूरत नहीं। तो मुझे ग्रीन सिग्नल मिला, उसके बाद ठीक है हम सब ने मिल के किया जो किया। लेकिन ये मुझे बड़ा सरप्राइजिंग लगा कि आप आ, ये नहीं कह सकते किसी से, किसी भी एक्टर से ये कहना कि वो ऐसा करता तो तुम ऐसा करो, ये बहुत गलत बात है।
किसने बोला था ये?
हम मिमिक्री आर्टिस्ट थोड़ी हैं यार, एक्टर्स हैं, नकलची थोड़ी हैं।
रूपाली ने।
अब बोला एक्स वाई जी बहुत सारे लोगों ने, बहुत सब अपना अपना परसेप्शन लेके आते हैं,
मतलब सी, सीनियर एक्टर्स ने या कई सारे जो कैरेक्टर्स साथ में काम करते हैं उन्होंने,
सीनियर जूनियर यंग ओल्ड, सब सब तरफ से ना कुछ ऐसा ही आ रहा था कि अभी हम चार साल से हैं, हम यहाँ के आ, राजा हैं, ये कैसे कोई नया लड़का आके इन्होंने हमारे साथ में खड़ा कर दिया, तो अब ये खड़ा कर दिया तो हम इसको अपने हिसाब से मैनिपुलेट करेंगे, हम इसको चलाएंगे, हाँ कि हम इसको अपने हिसाब से चलाएंगे।
सबने, मतलब आपकी रैगिंग चल रही थी वहाँ पे। ओके,
और मेरा पता नहीं क्यों हमेशा से ना इस मामले में, क्योंकि कुछ खोने का डर मुझे कभी लगा नहीं, और भगवान ऐसा है मेरे साथ में कि मुझे कभी खोने का डर है भी नहीं।
नहीं सही बात है, आपने स्टार्टिंग में बताया भी।
तो मुझे ऐसा लगा तुम मेरे को दबाना चाहते हो, अब मैं तुम्हारी छाती पे बैठ के मूंग दलूंगा, तुम दबाओ मुझे, मैं और निखर के आऊंगा, क्योंकि मेरे साथ वो है जो भगवान है सेट का।
सही बात है,
अगर सारा डायरेक्टर मेरे साथ है ना तो मेरे लिए कोई कुछ मायने नहीं रखता। मेरे सामने बच्चन साहब भी खड़े हैं ना, तो बच्चन साहब की रिस्पेक्ट अलग जगह है, लेकिन मेरा डायरेक्टर अलग जगह है यार।
सही बात है।
और अगर डायरेक्टर मुझे फ्रीडम दे रहा है तो, तो भाई बल्ले बल्ले है, वो फ्रीडम दे रहे हैं, वो मुझे ट्रस्ट कर रहे हैं, इससे बड़ी कोई बात नहीं है मेरे लिए। तो I will not disrespect anybody, I will not degrade anybody, किसी से मैं झगड़ा नहीं करूँगा, आर्ग्यूमेंट नहीं करूँगा, लेकिन मैं करूँगा वही जो सही है अपने शो के लिए, अपने प्रोजेक्ट, अपने सीन के लिए।
क्या वजह मानते हैं गौरव की इंडस्ट्री में दोस्ती नहीं बनती?
इसलिए नहीं बनती क्योंकि सब अपना अपना मतलब सिद्ध कर रहे होते हैं, और जैसी मतलब सिद्ध हो जाता है वो कन्नी काट लेते हैं। आप दूसरे को यूज़ करना चाहते हो लेकिन आप खुद यूज़ नहीं होना चाहते हो, तो फिर किस बात की दोस्ती।
करेक्ट है,
और मुंबई शहर की सबसे बड़ी खासियत यह है कि यहाँ सबको सुनने वाला चाहिए,
सही बात है,
किसी को सुननी नहीं है। मुझे सब लोग इसलिए ज़्यादा प्यार करते हैं क्योंकि मैं सुनता बड़े ध्यान से हूँ। किसी का भी आर आर सुन लेता हूँ मैं बैठ के, किसी की भी शिकायतें सुन लेता हूँ मैं बैठ के, किसी के भी जो भी उसका रोना धोना है लाइफ का, मैं वो बैठ के सुन लेता हूँ।
करेक्ट है।
तो मेरा तो मेकअप रूम भी इसलिए जाना जाता है कि किसी को भी कुछ भी तकलीफ़ होती है ना तो वो मेरे पास आके वो सुनता है और मैं चुपचाप सुनता हूँ।
कन्फेशन रूम बना रखा है आपने वहाँ पे।
हाँ,
अब किस तरह के काम की तलाश में है आप?
अब मतलब आ, लोग तो मेरे पीछे पड़े हुए हैं बिग बॉस के लिए। लोगों को ऐसा दिखता है कि जो भी शो छोड़ के जाता है या शो से बाहर जाता है वो बिग बॉस मटेरियल हो जाता है।
ओके,
हाँ, तो बिग बॉस में कुछ ऐसा बोलते हैं वाइल्ड कार्ड एंट्री जैसा कुछ होता है, तो लोग उसको उसकी उम्मीद कर रहे हैं। और मतलब कहीं ना कहीं मुझे मुझे तो किसी भी चीज़ से दिक्कत नहीं है, एज लॉन्ग एज
लेकिन अप्रोच किया गया है वहाँ से? अप्रोच,
पता नहीं मुझ तक पहुंचा नहीं <laughs> पहुंचेगा तो। हाँ,
what's your take on Bigg Boss वैसे?
बिग बॉस डिजिटल तो मुझे नहीं पसंद आया बिल्कुल भी।
ओके,
हाँ, डिजिटल मैंने देखा था, वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया।
और अभी मेंस में अगर जाने का अगर आपको मौका मिले,
क्यों नहीं यार, उसमें तो कुछ करना ही नहीं होता, आप जो हो वही तो हो। मुझसे जनरली कोई इत-, इतना मुझे मतलब मेरी रग पे हाथ नहीं रख पाता कि मैं लड़ पड़ूँ, या कोई मेरी दुखती रग ऐसी हो कि कोई ल-, मुझे इतना इंस्टिगेट करते कि मैं लड़ पड़ूँ। बट अगर लड़ना होगा तो लड़ेंगे यार, मेरठ वाले तो हैं ही हम।
और इस बार आपके एक्स कंटेस्टेंट, आपके को एक्टर जो वहाँ पे कंटेस्टेंट बनकर गए हैं, वो मालूम पड़ लिया
अच्छा शहजादा, अभी तक देखा नहीं मैंने उसके एपिसोड्स, मुझे पता नहीं वहाँ पे वो किस, अ, माइंडसेट से गया होगा, बट अच्छा, अच्छा है, वो अच्छा करेगा उसमें,
उसमें अच्छा करेगा वो।
वो उसमें अच्छा करेगा।
जो प्लान हो आपका, जो आपको लगता हो कि यार कि मुझे ना इस तरह का कैरेक्टर अभी निभाने का मौका नहीं मिला है, या तो लोगों ने टाइपकास्ट कर दिया, लोग कर रहे हैं मुझे नेगेटिव कैरेक्टर्स ऑफर, ठीक है, नेगेटिव नेगेटिव आ रहे हैं या अब कोई और आ रहे हैं, अगर ये मिलेगा तो बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा।
हाँ। मुझे कुछ अभी मतलब जो अब तक करता आया हूँ उससे कुछ हटके करना है, जो कि सभी एक्टर्स कहते हैं यार हटके करना है, नहीं तो अगर मुझे जो मिलेगा मैं उसको हटके कर लूँगा।
फिर भी उसको अलग हटके बना दूंगा,
हाँ। मतलब अगर ठीक है आप मुझे विलन दो, तुम मुझे विलन ही दो यार, मैं विलन में ही कुछ, कुछ नई चीज़ ढूंढूंगा, वो मेरी जीत होगी, वही मेरी क्लासेस होंगी, वही मेरी ट्रेनिंग है।
वैरायटी लेकर आऊँगा। क्या बात है,
यही सारा एक बड़ा अच्छा लगा था, किसी एक टीवी एक्टर ने बड़ी अच्छी बात बोली थी कि ये हमारा रियाज है। मैं बहुत अग्री करता हूँ उस बात से, सच में रियाज है।
करेक्ट है, करेक्ट जी,
अगर आपको वही मिलता जा रहा है जो आप करते आ रहे हो तो आप उसमें कुछ नया ढूंढ लो, एक नया रियाज हो जाएगा, कुछ एक नए तरीके से कर लो। लेकिन, अ, टू बी वेरी फ्रैंक, मैं करना चाहता हूँ ऐसा काम कि, अ, जिससे लोग मुझे जो अब तक जानते आए हैं मुझे वैसे ही जाने, एक कलाकार की तरह जाने, एक नौटंकी की तरह ना जा-, ना जाने, मुझे ड्रामे की तरह ना जाने।
करेक्ट है।
या फिर जैसे कई लोग इसमें बड़ा प्राउड फील करते हैं। एक तो भाई साहब ने बड़ी स्टेटमेंट दी थी, मैं पढ़ना नहीं चाहता था इसी किसी कंट्रोवर्सी में, लेकिन वो फिर वो स्टेटमेंट मुझे, मुझे सुन के मुझे लगा कि यार किसी ने तो भेजी मुझे कि देखो आपके बारे में क्या बोल रहे हैं। तो वो भाई साहब अपने आप को ओजी फोजी और पता नहीं क्या क्या, वो नई टर्म है तो ओजी पहली बार सुना था मैंने, गूगल किया फिर पता लगा कि अच्छा ऐसा है।
ओजी Toshu
अब पता नहीं हो जो भी, तो हाँ नहीं ब-, मतलब थे एक भाई साहब थे, तो बड़ी बहुत बड़ी बड़ी बातें की उन्होंने कि हाँ कर पाएगा नहीं कर पाएगा, आएगा ये होगा वो होगा कि मेरे जैसा।
नहीं, इशारा वहीं पे है मुझे लग रहा है।
तो मैंने कहा भाई साहब आप पहले तो इतना बड़ा अपने आप को समझो मत, क्योंकि बड़े तो बच्चन साहब भी नहीं समझते अपने आप को, तो पहले तो आप इतना बड़ा समझो मत।
करेक्ट करेक्ट है,
और अगर आपको किसी नए के आने से ऐसा लगता है कि आपकी सालों पुरानी लेगेसी ख़त्म हो जाएगी, तो मतलब आपने किया ही नहीं दिल से काम, आपने दिल से काम किया ही नहीं, आप तो मौका ढूंढ रहे थे कि जैसे ही मुझे कुछ मिले I jump on to it and I literally jump.
correct है।
<laughs> मतलब आपको कला थोड़ी चाहिए थी, आपको जो चाहिए था आप उसमें चले गए ना, तो फिर कला की बात ही मत करो। आपको उछल कूद करनी थी, आप उछल कूद करने चले गए, करो, कला की बात मत करो। फिर अगर आप इतनी जल्दी इनसिक्योर हो जाते हो, इतनी जल्दी आपको ये बताना पड़ता है लोगों को कि मैं हूं, तो मतलब आप नहीं हो, क्योंकि अगर आप होते तो आपको डर ही नहीं होता ना।
You felt bad उस टाइम पे जब आपने वो क्लिप देखी?
नहीं, मैं उस टाइम भी यही फील कर रहा था, मैंने क्यों भाई, मैंने तो पूछा भी नहीं, मैं तो वैसे भी नकल करने की कोशिश करूंगा नहीं, क्योंकि मुझे समझ में आया नहीं। <laughs> मुझे समझ में आया जब मैं डायरेक्टर के साथ बैठा और ये जो सेट पे जो भी तुम्हारे सब, अ, चाहने वालों ने जो भी बताया, उसके बाद मुझे जो डायरेक्टर ने बताया, तो मुझे तो ऐसा लगा कि यार, अ, ये जिन्होंने शो बनाया है, जिन्होंने शो को हिट किया है, इनसे सही तो कोई नहीं हो सकता, ना मैं, ना तुम, ना कोई और तीसरा।
सही बात है,
तो अगर ये कह रहे हैं कि तू उस फ्रेम को तोड़ दे, तो मैं तो फ्रेम तोड़ने आया हूँ ना भाई, मुझे तो फ्रेम तोड़ना है, मुझे थोड़ी तेरी, तेरे, तेरी ओपिनियन मैटर ही नहीं करती मेरे लिए। मेरे लिए उनकी ओपिनियन मैटर नहीं करती जो मेरे साथ में काम कर रहे हैं। जब मेरा डायरेक्टर प्रोड्यूसर पिक्चर में आ जाते हैं तो तू कौन, मैं खाम खा, कर ले भाई, बोल ले जो बोलना है, बोलती तो दुनिया है।
सही बात है।
और अगर दो दिन में लोग तुम्हें अपनी मेमोरी से निकाल सकते हैं, तो फिर तो तुम भाई भूल जाओ तुम, तो फिर तुम एकदम सही हो, तुम गॉड ही हो, लेकिन किसी और यूनिवर्स के।
दो दिन लगे थे पूरे।
ये तो मुझे उनके चाहने वालों ने बोला, पता नहीं, मुझे तो ऐसा लगता है कि अगर आप, आप अपना जो पेपर है, जो आपको मटेरियल दिया गया, आप उसको ही दिल से पढ़ लो, सब कुछ उसी के अंदर है, उसी के अंदर आपको ढूंढना है। फिर आपके डायरेक्टर क्रिएटिव हेल्प करने के लिए हैं, और फिर खुद आप भी तो हो ना भाई, आपने भी तो ट्रेनिंग ली है ना, आपने भी तो कुछ तो किया होगा, कुछ तो आपने ट्रेनिंग ली होगी, तो वो यूज़ करो ना। ये क्या हुआ कि एक बंदर उछल कूद करता था, अब आपको आज नया बंदर बनना है तो आप उसी की तरह उछल कूद करना। क्यों भाई, मैं नहीं उछल कूद कर सकता हूँ? मैं लोगों से सामान छीन सकता हूँ, मैं किसी का फ़ोन छीन के अपनी सेल्फी ले सकता हूँ, मैं नया बंदर बनूंगा। <laughs> तेरे वाला बंदर मुझे नहीं बनना, मैं हुक्कू बंदर बनूंगा जो हुक्कू हुक्कू करके चिल्लाता है। मुझे नहीं कूद फांद करनी भाई, मैं एक ही जगह खड़ा होकर लोगों को चांटे भी मार सकता हूँ और खा भी सकता हूँ। <laughs> खैर जोक्स अपार्ट, ये तो ऐसा है, मेरे लिए सब फन है, मुझे ये सब फन लगता है। मुझे लगता है कि भाई आपके पास हर चीज़ बड़े शॉर्ट टाइम के लिए है। जैसे लोग आते हैं, मेकअप रूम सजाते हैं, फ्रिज रखते हैं, टीवी रखते हैं और दुनिया भर की साजो सामान, अपने पिक्चर्स, कोलाजेज ये वो छाप देते हैं।
मुझे ऐसा लगता है कि यार वो रूम मुझे दिया है प्रोडक्शन हाउस ने, इसीलिए दिया है कि मैं वहाँ पे तैयार हो सकूँ, थोड़ा देर रेस्ट कर सकूँ, एसी की हवा खा सकूँ, और उसके बाद मुझे सेट पे जाना, अपना काम करना। फिर मेरा घर जो है ना, मैं अपने घर में जाके कुछ भी करूँ, मेरे घर को मैं सजाऊँ धजाऊँ, जो करना है ठीक है।
सही बात है।
और कंफर्ट की जहाँ तक चीज़ है, फ्रिज तो हर सेट पे होता है, खाने की चीज़ें हर सेट पे होती हैं, आपको जो चाहिए चीज़ चाहिए वो मुहैया करा दी जाती है।
सही बात है।
तो आपको ये क्यों बताना कि मैं यहाँ का राजा हूँ या मैं यहाँ की रानी हूँ या ये मेरा एरिया, मेरा इलाका है। कर लो भाई, कल को शो बंद होते फिर तुम लावारिस हो जाओगे, <laughs> फिर तुम सामान लेके चल पड़ोगे और वो बड़ा एम्बेरसिंग होता है। <laughs> मेरे साथ हुआ है एक बार, मैं भी इस भेड़ चाल में चल पड़ा था।
जी।
तो एक सेट था मेरा, एक अकबर बीरबल करके शो था, उसमें कुछ ही दिन के लिए मैंने ज्वाइन किया था, तीन साल शो करके आया था मैं, उस सेम चैनल का शो था। वहाँ गया, वहाँ बहुत बड़ी बड़ी हस्तियाँ थीं जो आज भी बहुत बड़ी हस्ती और बहुत बड़े अच्छे कलाकार, उम्दा कलाकार हैं। तो आ, मेरे भी अंदर का बच्चा जागा कि मैं भी साला फ्रिज टीवी लगाऊंगा, मैं भी अपना बेड सेट करूंगा, नई नई चादरें बिछाऊंगा और रोज़ सब मेरे रूम में आएंगे तो उनको लगेगा क्या आलीशान रूम है।
अच्छा।
तो मैंने सजा डाला, तीन दिन के अंदर न्यूज़ आई कि चैनल <laughs> शो को ही वाइंड अप कर रहा है। <laughs> तो उस दिन जो मैंने अपना सामान उठवाया है, गाड़ी में डाला है और जो लौट के बुद्धू घर को आए वाला जो मुझे फील हुआ, तो उसके बाद कान पकड़ लिया, भाई साहब ये सब टेम्परेरी है, यहाँ जाओ अपना काम करो, लोगों से उतनी दोस्ती करो जितनी वो निभा सकें।
अब नहीं करना है।
मेरी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है और किसी से कोई मेरे को गलत फीलिंग भी नहीं है। मैंने उतना किसी को इम्पोर्टेंस ही नहीं देता मैं।
सही बात है।
मुझे ऐसा लगता है कि भाई सब लोग जितने टाइम के लिए साथ में हैं, अगर वो उससे ज़्यादा टाइम के लिए रहना चाहते हैं, जैसे चांदनी मेरी बहुत पुरानी दोस्त है, हम लोगों ने सात साल पहले शो किया था, तो वो मेरी अच्छी दोस्त है, मुझे पता है वो दोस्ती आगे तक चलती रहेगी। मैं उसका दोस्त हूँ, सुधांशु जी का मैं अच्छा दोस्त हूँ। मैं रूपाली जी से भी मिलूंगा क्योंकि अभी तक वो जिस चीज़ को ऑनर कर रही हैं वो करती रहेंगी, मैं उनका भी दोस्त हूँ। मैं गौरव खन्ना से उसके साथ बहुत पहले काम कर चुका हूँ, वो आज भी मेरे से वैसे ही मिलता है। तो मैं सबका, उन सब का दोस्त हूँ जो मेरे साथ दोस्ती रखना चाहते हैं, और कोई नहीं रखना चाहता तो कोई बात नहीं भाई, तेरा घर तू चला रहा, अपना घर मैं चला रहा हूँ, सही है,
सही बात है।
मिलेंगे गले लग लेंगे फिर से।
थैंक यू सो मच भाई, बहुत मज़ा आया मुझे आपसे बात करके एंड आई होप आपको भी हमसे बात करके अच्छा लगा हो।
Thank you so much. नहीं, मुझे बहुत मज़ा आया, आप बहुत अच्छे वक्ता हो, बहुत मतलब आप पेशेंटली सुन लेते हो। जैसे मैं क्या है ना, कभी कभी मैं बोलता चला जाता हूँ, तो आप जितने पेशेंस से आपने सुना, आपने जितने पेशेंस से रिकॉर्ड किया, आप तीनों को थैंक यू.